भारतीय इतिहास के आदिकाल से हिंदू आर्य जाति ने मानव की आध्यात्मिक क्षमताओं के विकास और संस्कार को बहुत महत्व दिया है। दीर्घकालीन अनुभव और प्रयोगों के द्वारा उन्होंने इन क्षमताओं की बलवृद्धि और पवित्रता के लिए कुछ क्रियाओं की एक विशेष पद्धति का विकास किया। मानव देह का निर्माण विभिन्न कोशों के द्वारा हुआ है। इस मौलिक सिद्धांत की प्रतिष्ठा कर उन्होंने इन कोशों की पुष्टि, विश्राम और उन्हें जीवंत बनाने के अनेक उपायों का आविष्कार किया। स्थूल शरीर समस्त शक्तियों और पूर्णता की संभावना से युक्त सूक्ष्म शरीर का बाह्य आवरण है। जिस प्रकार स्थूल शरीर को आहार, विश्राम, व्यायाम तथा विकास हेतु कुछ अनुकूल परिस्थितियों की आवश्यकता है, उसी प्रकार सूक्ष्म शरीर को भी होती है। इस मन प्रधान सूक्ष्म या आध्यात्मिक शरीर के विकास, व्यायाम एवं विश्राम के लिए और उसे पुनरुज्जीवित करने के लिए हमने क्या व्यवस्था की है? यह बड़े खेद की बात है कि हम अपने स्थूल शरीर को सुधारने में तो व्यस्त हैं, लेकिन हमने इस सूक्ष्म शरीर को लगभग भूखा ही मार डाला है, जिसका यदि सावधानीपूर्वक पालन पोषण किया जाए तो शारीरिक और आध्यात्मिक स्तर पर हम अद्भुत फल प्राप्त कर सकते हैं। भारत में ध्यान के विज्ञान का विकास मन को समुचित आहार, उचित व्यायाम और विश्राम तथा उसे विकास के लिए आवश्यक परिवेश प्रदान करने के उद्देश्य से हुआ था। अतः ध्यान को मन को उसकी सर्वोच्च संभावना अर्थात पूर्णता की अभिव्यक्ति के लिए सहायक परिवेश प्रदान करने वाले विज्ञान की संज्ञा दी जा सकती है। इस समानता को समझने का प्रयत्न करें। देह के लिए आहार का सामान्य नियम यह है कि चयापचय या मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया के दौरान कुछ खर्च होता है, कुछ व्यर्थ चला जाता है, जिसको किसी प्राकृतिक भंडार से प्राप्त कर पुनः भरना पड़ता है। हम दिन भर में कुछ तत्वों और पौष्टिक पदार्थों को अपनी विभिन्न क्रियाओं के दौरान खर्च करते हैं, जिसकी पूर्ति के लिए भोजन करते हैं। लेकिन खाया गया भोजन ही देह का एकमात्र आहार नहीं है। उसकी पुष्टि और विकास के लिए पांचों इंद्रियां भी आहरण कर रही हैं। हम जानते हैं कि भोजन के चयन में हमें बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है, क्योंकि आहार हानिकारक और लाभप्रद दोनों हो सकता है। मानसिक ऊर्जा के परिपूरण के लिए भी हम स्वाभाविक ही विभिन्न बाह्य स्रोतों से आहार लेते हैं। ध्यान की एक विशेष पद्धति है जिसके द्वारा हम बिना किसी खर्च के अबाध रूप से आध्यात्मिक आहार प्रदान करने वाले इन सूक्ष्म स्रोतों के साथ सतत संपर्क बनाए रखने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान की इस पद्धति का विवेचन हम बाद में करेंगे। यहां इतना जानना ही पर्याप्त है कि अपने भौतिक आहार के चयन में हम जिन बातों का ध्यान रखते हैं, उनका आध्यात्मिक आहार की प्राप्ति में भी ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद है मन को आवश्यक व्यायाम प्रदान करना।
हम सभी जानते हैं कि व्यायाम के अभाव में हमारी मांसपेशियां और स्नायुओं का ह्रास होता है और वे दुर्बल हो जाते हैं, जबकि नियमित व्यायाम से उनकी शक्ति और सामर्थ्य की मात्रा का अनंत गुणा विकास किया जा सकता है। असाधारण शारीरिक शक्ति वाले मनुष्यों और खिलाड़ियों ने यह सिद्ध किया है कि उचित व्यायाम से मांसपेशियों की शक्ति एवं अन्य शारीरिक क्षमताओं की दक्षता को इच्छानुरूप बढ़ाया जा सकता है। एक किसान की कथा है जो अपने प्यारे छोटे से बछड़े को उठाकर एक सरिता पार करता था। ऐसा वह प्रतिदिन करता था। धीरे धीरे बछड़ा बड़ा हो गया, लेकिन उसकी शारीरिक वृद्धि का किसान को भान नहीं हुआ और वह उसे उसी तरह उठाकर ले जाता रहा। उसका ध्यान इस ओर दिलाने पर उसने पाया कि वह तो एक पूर्ण विकसित सांड को आसानी से उठाने लगा था। कहानी होते हुए भी यह इस बात को दर्शाती है कि किस प्रकार धीरे धीरे व्यायाम के द्वारा मांसपेशियों की शक्ति अविश्वसनीय मात्रा तक बढ़ाई जा सकती है। भारत में मैंने शारीरिक बल के आश्चर्यजनक करतब देखे हैं। मैं एक व्यक्ति को जानता था जो रस्सियों द्वारा पूरी रफ्तार से चल रहे रेल के दो इंजनों को रोक सकता था। वही व्यक्ति अपने सीने पर रखे एक तख्ते के ऊपर हाथी को चढ़ा सकता था। मुझे उसकी इस भीम जैसी शक्ति के विकास के विषय में पूछने का अवसर मिला था और उसने बड़े विश्वसनीय उत्तर दिए थे। उसने कहा कि नियमित अभ्यास और विकास के अपने लक्ष्य की अत्यंत स्पष्ट कल्पना द्वारा वह ऐसी आश्चर्यजनक शक्ति प्राप्त कर सका था। उसके बाद उसने बड़े सरल, विनम्र, अहंकार रहित शब्दों में कहा कि पंजाब मेल को उतनी ही आसानी से रोकने में समर्थ होने पर वह संतुष्ट होगा। उस समय पंजाब मेल भारत की सबसे तेज रेलगाड़ी थी। व्यायाम द्वारा हमारी शारीरिक शक्ति में कल्पनातीत वृद्धि की जा सकती है। इस सत्य को सिद्ध करने के लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, लेकिन हम संभवतः जिस बात पर ध्यान नहीं देते वह यह है कि यही बात मानसिक क्षमताओं के विकास पर भी लागू होती है। अभ्यास के अभाव में हमारी मानसिक क्षमताओं का शोचनीय ह्रास हुआ है। परिणाम स्वरूप हमने देह पर अपना नियंत्रण खो दिया है। हमारी स्मृति शक्ति नष्ट हो गई है। हमारी विश्लेषण की क्षमता, दूरदृष्टि तथा मानसिक शक्ति के अनेक सूक्ष्म पक्षों का नाश हो गया है। लेकिन अनेकों ने इन क्षमताओं का उपयोग और विकास कर आश्चर्यजनक दक्षता अर्जित की है। इससे यह सिद्ध होता है कि वैज्ञानिक रीति से नियमित अभ्यास द्वारा कोई भी ऐसा कर सकता है। मैंने ऐसे लोगों को देखा है जिन्होंने अपनी एकाग्रता की शक्ति का ऐसा विकास किया है कि वे किसी भी पुस्तक के पृष्ठों को एक दृष्टि में पढ़ सकते हैं। इसके पीछे का मनोविज्ञान आसानी से समझा जा सकता है। हम जानते हैं कि जब बच्चा पढ़ना सीखता है तब वह एक के बाद एक अक्षर सीखता है। उसे अर्थ समझने के लिए प्रत्येक शब्द का उच्चारण करना पड़ता है। बड़े होने पर वह एक के बाद एक शब्दों का पाठ कर सकता है और अधिक प्रगति करने पर वह एक ही नज़र में पूरे वाक्य को पढ़ लेता है। इसी क्षमता का और अधिक विकास करने पर एक पूरा पैराग्राफ या परिच्छेद एक नज़र में पढ़ा जा सकता है। मन को एकाग्र करने की क्षमता का विकास करने पर एक पूरे पृष्ठ को एक वाक्य अथवा पैराग्राफ की तरह आसानी से पढ़ा जा सकता है।
कई बार हमारे जीवन में कुछ विशेष समस्याएं आती हैं। मन को स्थिर बनाने की विधि न जानने के कारण हम कोई निश्चित और रचनात्मक निर्णय नहीं कर पाते, किंतु एकाग्र मन आसानी से विक्षिप्त मन के लिए अगम्य गहनतम समस्या की गहराई में जाकर उसका समाधान खोज सकता है। चाहे किसी के जीवन का ध्येय कुछ भी हो, प्रत्येक व्यक्ति के लिए मन की एकाग्रता का अभ्यास और उसकी उपलब्धि परमावश्यक है। ध्यान और एकाग्रता की शिक्षा और अभ्यास रहित मन अपने परिवेश के लाभ एवं हानि को स्पष्ट रूप से समझ नहीं पाता। इसके विपरीत ध्यानाभ्यस्त मन तत्काल परिस्थितियों के साथ सामंजस्य बिठाकर उसका श्रेष्ठतम सदुपयोग कर सकता है। परिवर्तन की आवश्यकता होने पर ऐसा मन उसके लिए आवश्यक व्यावहारिक, मानसिक और आध्यात्मिक प्रक्रियाओं को असंदिग्ध रूप से जान जाता है। मन को पूर्ण विश्राम प्रदान करना और तनाव शून्य बनाना अत्यधिक आवश्यक है। प्रकृति माता ने स्थूल शरीर के विश्राम की अद्भुत प्रक्रिया की व्यवस्था दो दिनों के बीच एक मधुर अंतराल के द्वारा कर दी है, लेकिन बेचारा अति भाराक्रांत मन निद्रा में भी बिरले ही विश्राम पाता है। उसे ध्यान की एक निर्धारित प्रक्रिया द्वारा पुनः शक्ति लाभ का अवसर दिया जाना चाहिए। कुछ दिनों तक पर्याप्त निद्रा न होने पर हमारी क्या अवस्था होती है, यह हम जानते हैं, लेकिन सत्य यह है कि अपने आविर्भाव से लेकर जीवन के अंत तक बेचारे मन को निद्रा, विश्राम या पुनः शक्ति संपन्न होने का अवसर ही नहीं मिलता। अतः इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वह दुर्बल और प्राणहीन हो गया है। निश्चय ही उसमें मुकाबला करने की अद्भुत क्षमता है, अन्यथा वह उसे निरंतर मिल रहे निर्दय और निर्मम व्यवहार द्वारा कब का नेस्तनाबूद हो गया होता। मन को अत्यावश्यक विश्राम देने और तनावरहित करने के लिए ध्यान की एक विशिष्ट प्रणाली है, जिसका हम अभी वर्णन करेंगे। कई बार हम सोचते हैं कि कार्य का परिवर्तन मन को तनाव मुक्त करता है। हम सोचते हैं कि हमारा तनाव दूर हो रहा है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। वस्तुतः होता यह है कि हम कुछ समय के लिए मन के श्रम साध्य और क्लांतिप्रद कार्यों से हटकर किसी नए हल्के कार्य को करने लगते हैं, किंतु इसे वास्तविक विश्राम नहीं कहा जा सकता। मन को सभी प्रकार के शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक बोझ की ढुलाई से पूर्ण रूपेण छुटकारा दिलाने पर ही मन को सच्चा विश्राम मिल सकता है। अन्य किसी भी कर्तव्य के द्वारा परिचालित, नियंत्रित या नियोजित न होकर जब मन पूरी तरह से मुक्त होता है, तभी वह वास्तविक स्वाधीनता और विश्राम का आस्वादन करता है। मन की ऐसी अवस्था ध्यान और एकाग्रता की एक विशिष्ट पद्धति द्वारा ही पाई जा सकती है। हम प्रतिक्षण एक मनोवैज्ञानिक भ्रम में जी रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप ही मन में थकान, निराशा और झुंझलाहट पैदा होती है। यह भ्रम दृष्टा और दृश्य, आत्मा और अनात्मा के अंतर को न समझ पाने के कारण होता है।
अनात्मा सक्रिय है, सारे कार्य करता है तथा दृश्य जगत में इधर उधर जाता आता है। सच्चा आत्मा साक्षी और प्रकाशक है। अपने स्वरूपभूत प्रकाश के द्वारा देह और मन को प्रकाशित करने के अतिरिक्त वह उनके कार्यों में कोई सक्रिय योगदान नहीं करता। जिस क्षण हम आत्मा और अनात्मा को एक दूसरे से अपनी बुद्धि में पृथक करने में समर्थ होते हैं, उसी क्षण दृष्टा आत्मा को मुक्ति, विश्राम और शांति का अनुभव होता है। इस आश्चर्यजनक सत्य पर विशेष ध्यान देना चाहिए। क्या यह अचंभे की बात नहीं है कि यह जानते हुए भी कि देह और मन हमारे हैं, व्यवहार में हम सोचते हैं कि हम ही देह और मन हैं। सीधा सादा तर्क तो यह है, यदि हम यह कहें कि मेरे एक देह और एक मन है, तो मेरी आत्मा और देह मन के बीच स्वामी और संपत्ति अथवा अधिकारी और अधीनस्थ का संबंध होना चाहिए। देह और मन अधिकारी के अधिकार में विद्यमान पदार्थ हैं और वास्तविक अहम या आत्मा अधिकारी है। तो फिर अधिकारी और अधिकृत के बीच यह व्यर्थ का भ्रम क्यों? क्या हम अपने व्यावहारिक जीवन में अधिकृत को ही सदा अधिकारी नहीं समझते? क्या हमारा सामान्य अहमबोध देह और मन के साथ एकाकार नहीं हो गया है? इनका स्वामी अधिकारी कहाँ चला गया है? वस्तुतः वास्तविक अहम पहचानने में ही नहीं आता। ज्यों ही हम वास्तविक अहम को पहचान कर उसके शाश्वत महिमा मंडित सिंहासन पर उसे प्रतिष्ठित करते हैं, त्यों ही देह यंत्र की अवस्था चाहे कैसी भी क्यों न हो, हमें विश्राम, तनाव शून्यता और मन की पूर्ण निर्मुक्तता का अद्भुत अनुभव होता है। उसे उच्चतर अहं के पृथक अस्तित्व का अनुभव करते ही अत्यंत क्रियाशीलता के बीच भी हमें अत्यंत गहनतम विश्राम का सुख प्राप्त होता है। तनाव शून्यता की साधना का दार्शनिक आधार ध्यान की सहायता से परमात्मा के शांत और नित्य पूर्ण स्वरूप का अनुभव करना है। उसके वास्तविक स्वरूप का अत्यंत सुंदर वर्णन एक उपनिषद में एक जीवन वृक्ष की अत्यंत सांकेतिक और गंभीर उपमा के माध्यम से किया गया है। मानव जीवन की तुलना एक ऐसे विशाल वृक्ष से की गई है जिसकी जड़ें अज्ञात की अथाह गहराइयों में चली गई हैं। यह वृक्ष अज्ञात अनंत ब्रह्म के रस द्वारा पालित पोषित होता है। इसका दृढ़ तना कर्म का तना है, जो एक के बाद एक अनेक जन्मों में मोटा हुआ है। समूचा वृक्ष इस तने ने दृढ़तापूर्वक धारण कर रखा है। विभिन्न रुचियों और स्वभाव के रूप में इससे विभिन्न दिशाओं में अनेक शाखाएं निकलती हैं। इनसे अनेक टहनियां, पत्ते, कलियां, फल, फूल और पत्ते निकलते हैं। ये उन संस्कारों के फलों और अनुभवों के सदृश हैं जिनके बीच से होकर मानव जीवन गुजरता है। उचित समय पर पत्ते उगते हैं, वे बढ़कर परिपक्व होते हैं और वृक्ष पर कुछ समय तक रहने के बाद अंत में वृक्ष के अस्तित्व में अपना योगदान करके दूसरे पत्तों के लिए स्थान प्रदान करते हुए गिर जाते हैं।
इसी प्रकार हमारे कर्म के फल उगते हैं, परिपक्व होते हैं और कुछ समय रहकर झड़ जाते हैं, लेकिन गिर जाने पर भी वे पूर्ण रूपेण विलुप्त नहीं होते। वे वृक्ष की वृद्धि के लिए अपने अनुभवों का योगदान कर जाते हैं। वृक्ष की तरह मानव जीवन में भी पुष्प उगते हैं और क्रमशः विकसित होकर फल बनते हैं। फल परिपक्व होकर गिर जाते हैं, वृक्ष के विकास में अपना योगदान करके। पुष्प और फल हमारे शुभ और अशुभ और दोनों से भिन्न तटस्थ कर्मों के परिणाम स्वरूप हैं। वे प्रकट होते हैं, कुछ समय तक रहकर संस्कार के भंडार में योगदान करके समाप्त हो जाते हैं। इस वृक्ष के शिखर पर लेकिन उससे असंबद्ध और निराश्रित एक आत्मस्थ, आत्मसंतुष्ट स्वयं ज्योति पक्षी बैठा हुआ है। वह सदानंद, सदा प्रसन्न रहता है। वह अपने अस्तित्व, आनंद और ज्ञान के लिए किसी पर निर्भर नहीं रहता। उससे प्रकाश, ज्योति, ज्ञानालोक विकीर्ण हो रहा है और उसके दैवी प्रकाश से नीचे का समूचा वृक्ष प्रकाशित हो रहा है। यह पक्षी वृक्ष के शिखर पर स्थित अपने महिमा मंडित सिंहासन को कभी नहीं त्यागता, क्योंकि उसकी किसी प्रकार की इच्छाएं, आवश्यकताएं नहीं हैं, वह परिपूर्ण है। बहुत कुछ मिलता जुलता एक और पक्षी इस वृक्ष के मध्य भाग में रहता है। उसके निवास का कोई निश्चित स्थान नहीं है। वह एक शाखा से दूसरी शाखा पर फुदकता हुआ सतत क्रियाशील है। वह सदा भूखा और चंचल बना रहता है। इस पक्षी का लोभ तो देखो, जितना खाता है उतनी ही अधिक उसकी भूख मानो बढ़ती जाती है। वह प्रत्येक क्षण नए फल खोजने और छकने में लगा रहता है। मीठे फल को छकने पर उसे अस्थायी सुख और आनंद का अनुभव होता है, किंतु उसका संतोष क्षणस्थायी रहता है और उसे पुनः भूख लग जाती है। वह दूसरा फल खाता है, लेकिन वह कड़ुआ निकलता है। तब उसे एक आघात लगता है और इधर उधर ताकने पर वह ऊपर के स्वयं प्रकाश पक्षी के सौंदर्य एवं भव्यता की झलक पाता है। वह उसके प्रति अत्यधिक आकर्षित हो उसके पास जाना चाहता है, लेकिन अगले ही क्षण वह उसे भूलकर दूसरे फल की ओर दौड़ता है। फलों की तलाश में भटकते हुए यह चंचल पक्षी अनजाने और अलक्षित रूप से दूसरे पक्षी की ओर आकृष्ट होता हुआ उसकी ओर एक घुमावदार मार्ग से बढ़ता जाता है। जब अंत में तृप्ति एवं संतोष का अनुभव होता है, तब उस पक्षी की फल की खोज में चक्कर काटने की और इच्छा नहीं होती। कभी कभी वह ऊपरी पक्षी की ओर सीधी उड़ान भरता है और शीघ्र उसके पास पहुंच जाता है, लेकिन अधिकांशतः ऊपर वाले पक्षी के निकट गमन धीरे धीरे ही होता है। अंत में नीचे वाला पक्षी ऊपर वाले पक्षी के बहुत निकट पहुंच जाता है और उसका प्रकाश एवं प्रशांति अत्यंत स्पष्ट रूप से उस पर प्रतिबिंबित होने लगते हैं।
अंततः उसकी पृथक सत्ता नष्ट हो जाती है और वह ऊपर वाले पक्षी में विलीन हो जाता है। उसे अनुभव होता है कि नीचे वाला पक्षी ऊपर वाले पक्षी की छाया मात्र था। यह सब माया थी। ऊपर वाला पक्षी ही एकमात्र सत्य है तथा वह जीवन वृक्ष की वृद्धि और विकास में कोई सक्रिय भूमिका अदा नहीं करता। हमारी सत्य आत्मा ही ऊपर वाला पक्षी है। नीचे का पक्षी अर्थात देह और मन का संघात ऊपर वाले पक्षी की छाया मात्र है। तनाव शून्यता की साधना में स्वयं को ऊपर वाले पक्षी के स्थान में देखा जाता है। प्रथम पाठ। किसी भी स्थान पर किसी भी आसन में अपने विचारों में डूबे बैठ जाओ और अपना ध्यान ज्योतिर्मय पक्षी पर टिकाए रखो। अपने को साक्षी आत्मा समझो। मन ही मन संकल्प करो, मैं देह अथवा मन नहीं हूं, वे मेरे हैं। मेरा वास्तविक अहम न तो स्थूल शरीर है और न ही सूक्ष्म शरीर। मैं सदा सर्वदा देह से पृथक नित्य मुक्त आत्मा हूं। मैं साक्षी हूं और देह के स्तर पर प्रकट हो रहे और अस्त हो रहे प्रत्येक संवेदन को उस प्रक्रिया से किसी भी प्रकार संयुक्त हुए बिना देखता हूं। मैं नित्यानंद स्वरूप, आत्मसंतुष्ट, स्वयं ज्योति और सत्य स्वरूप हूं। मैं पूर्ण सच्चिदानंद हूं। मैं वही हूं। मैं वही ज्योतिर्मय पक्षी, नित्य मुक्त आत्मा हूं। ऐसा संकल्प करने के बाद ऊपर वाले पक्षी में अपनी चेतना को दृढ़तापूर्वक लगाए रखकर मन को स्वच्छंद विचरने दो। उसे रोकने का प्रयत्न मत करो। उसे उसकी इच्छानुसार फल खाने दो। उसे जब इस बात का भान होगा कि उच्चतर आत्मा उस पर सतत दृष्टि रखे हुए है, तब वह अधिकाधिक शांत होने लगेगा और ऊपर वाले पक्षी रूप अपने घर जाने की लालसा उसमें जागेगी। इस पाठ का अभ्यास जितनी बार संभव हो करना चाहिए। जब कभी थोड़ा समय मिले इसकी कल्पना करो। मन ही मन इस मंत्र का जप करो, मैं वही हूं, और इसके साथ जीवन वृक्ष के रूपक में निहित भाव की स्पष्ट कल्पना करते हुए भावना करो। इसका इतना अभ्यास करो कि मैं वही हूं का उच्चारण होते ही तुम ऊपर वाले पक्षी की स्थिति में पहुंच जाओ। किसी वाहन द्वारा कार्यालय जाते समय, घर में या किसी उद्यान में बैठे हुए, व्यस्त दिनचर्या के बाद घर पर आराम करते हुए, वस्तुतः जब कभी व्यस्तता के बीच जिन कुछ क्षणों का तुम्हें विश्राम मिले, इस विचार में डूब जाओ। इससे तुम्हें यथार्थ विश्राम और शांति का अद्भुत बोध होगा। इसका जितना अधिक अभ्यास हो सके करो। धीरे धीरे इस सत्य को अपने मन बुद्धि में आत्मसात करने का प्रयत्न करो, जिससे इस पाठ के प्रति तुम्हें और ध्यान न देना पड़े और वह तुम्हारे श्वास प्रश्वास की भांति स्वाभाविक हो जाए। अनंत भंडार से संपर्क योग दर्शन का अपूर्व, मौलिक और अत्यंत व्यावहारिक एक सिद्धांत यह है कि मानव पूर्णता की प्राप्ति हेतु अपने भीतर विद्यमान ऊर्जा और शक्ति के अनंत भंडार पर जन्मसिद्ध अधिकार लेकर इस धराधाम पर आया है। यह सिद्धांत केवल आध्यात्मिक विकास पर ही लागू नहीं होता। कई योगियों ने इस सत्य को सिद्ध किया है कि अन्न, जल, वायु आदि हमारी भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति भी हमारे आध्यात्मिक स्वरूप से हो सकती है।
अनंत भंडार से आवश्यकताओं की, यहाँ तक कि शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के विशेष ज्ञान का आविष्कार करने वाले एक आर्षि की एक बड़ी रोचक कहानी है। जन्म से ही इस ऋषि का लालन पालन जंगल के एक आश्रम में हुआ था। उसने केवल आश्रम निवासी सन्यासियों को ही देखा था। बड़ा होने पर वह एक प्रतिभावान विद्वान बना। उसके गुरु को यह आशा थी कि उनका यह युवा शिष्य श्रेष्ठतम राशियों में से एक होगा और संभवतः मानव जाति के ज्ञान भंडार और प्रगति में महत्वपूर्ण नवीन योगदान करेगा। लेकिन गुरु ने इस युवक में एक कमी देखी। वह दर्शन शास्त्र की विभिन्न शाखाओं का विद्वान तथा योगाभ्यास में प्रवीण होते हुए भी मानव स्वभाव के मामले में अनभिज्ञ था, क्योंकि उसको सांसारिक ज्ञान केवल पुस्तकों से ही प्राप्त हुआ था। उसे मठ के बाहर के लोगों के संपर्क में आने का कभी अवसर ही नहीं मिला था। सन्यासियों में यह नियम था कि प्रतिदिन प्रातःकाल वे मठ से किसी को निकटस्थ गांव में दिन भर के लिए पर्याप्त पके अन्न की भिक्षा के लिए भेजते थे। एक दिन गुरु ने इस युवा सन्यासी को भिक्षार्थ गांव में भेजा। वह पहली बार मठ के बाहर जा रहा था और नए अनुभव के लिए उत्सुक था। जंगल से निकलकर उसने गांव में प्रवेश किया। जीवन में पहली बार उसे ऐसे लोग दिखाई दिए जो उसकी अभिज्ञता से बहुत भिन्न थे। उसने लोगों से बातचीत की और उनकी बातों को चाव से सुना। गुरु के निर्देशानुसार उसने प्रथम मकान का दरवाजा खटखटाया। दरवाजा एक युवती ने खोला जो सन्यासी को देने के लिए अन्न लेकर खड़ी थी। लेकिन वह अपने जीवन में पहली बार पुरुष से भिन्न किसी व्यक्ति को देखकर इतना आश्चर्यचकित हो गया कि उसकी ओर भौचक्का हो देखता रह गया। इससे युवती लज्जित हो गई और लौटकर जाने लगी। सन्यासी ने उसे रोकने को कहा और बोला कि वह उससे कुछ बातें पूछना चाहता है। वह इतनी भिन्न क्यों दिखाई देती है? उसका शारीरिक गठन अन्य पुरुषों से इतना भिन्न क्यों है? इत्यादि अनेक प्रश्न उसने किए, जिनका उत्तर कन्या के लिए देना संभव नहीं था। अतः उसने कहा, कृपया ठहरिए, मैं अपनी मां को बुलाती हूं, वह आपके प्रश्नों का उत्तर देंगी। युवा सन्यासी को देखते ही मां ने परिस्थिति को भांप लिया। वह समझ गई कि सन्यासी ने पहली बार किसी नारी को देखा है। मातृसुलभ स्नेह के साथ उसने युवा सन्यासी को उसके सभी प्रश्नों के उत्तर दिए। उसने उसे समझाया कि युवती मानव की माता बनेगी और यह उसके जीवन का प्रमुख और सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। इसीलिए भगवान ने उसकी रचना इस प्रकार की है कि उसके शरीर का प्रत्येक अंग, प्रत्येक क्षमता का विकास उस महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए हो सके। उसने बताया कि नारी कोमल दिखती है क्योंकि बालक के लालन पालन में ऐसी कोमलता की आवश्यकता होती है। उसकी वाणी मधुर और सुरीली होती है, जिससे वह भावी पीढ़ियों को शांतिदायक गुण प्रदान कर सके। उसने इस सत्य को भी जोर देकर समझाया कि जन्म होने पर बालक को प्रचुर मात्रा में आहार चाहिए, जो बच्चे के आगमन से बहुत पहले से ही मां के शरीर में संचित रहता है।
इस ज्ञान से जो उसे पुस्तकों से नहीं मिला था, वह युवा सन्यासी अत्यंत प्रभावित हुआ। आश्चर्यचकित हो उसने पूछा, क्या आप यह कहना चाहती हैं कि मेरे जन्म से बहुत पहले ही मेरे प्रभु ने मेरे आहार को मेरी माता के शरीर में संचित करना आवश्यक समझा था? महिला के द्वारा इस बात को स्वीकार करने पर युवा सन्यासी मानो अभिभूत हो गया। वह जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। महिला ने उसे भोजन लेने की, जिसके लिए वह आया था, याद दिलाई तो उसने अनिच्छा से सिर हिलाते हुए कहा, यह भ्रम बहुत हो गया, अब और नहीं। युवा सन्यासी मठ लौट आया। भोजन के बारे में पूछने पर उसने कुछ अति सुंदर श्लोकों में गुरु को उनकी उस भूल के लिए उलाहना देते हुए उत्तर दिया कि उन्होंने उसे इस सत्य की शिक्षा नहीं दी कि उसे संसार में भेजने वाला ईश्वर अत्यंत दयालु है और दूसरों का इतना ध्यान रखने वाला है। उसने उसके भोजन की भी व्यवस्था उसकी माता के शरीर में कर रखी थी। उसने कहा, क्या आप सोचते हैं कि ईश्वर मर गया है अथवा अपने कार्य के प्रति इतना लापरवाह है कि बड़ा होने पर मेरे जीवन निर्वाह की आगे की व्यवस्था नहीं की है? अब मेरा सुदृढ़ विश्वास हो गया है कि मुझे भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक जिस किसी भी वस्तु की जब कभी आवश्यकता होगी, उसकी मेरे भगवान ने व्यवस्था कर रखी है। मैं आवश्यकता पूर्ति के इस अनंत भंडार के साथ संपर्क स्थापित करने की विधि खोजूंगा और संसार में उसकी शिक्षा दूंगा। परंपरागत रूप से इस आशय को उस सत्य का आविष्कारक माना जाता है। इस कथा के अतिरिक्त भी वस्तुतः युक्ति और अनुभूति के आधार पर यह सिद्ध किया जा चुका है कि मनुष्य अपनी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति अपने अभ्यंतर से कर सकता है। भारतीय योगी दीर्घकाल तक पृथ्वी के भीतर दबे रहे हैं। अभी हाल में कुछ लोगों ने कुछ आसनों द्वारा अपने अंगों और शारीरिक क्रियाओं में परिवर्तन कर देह को अन्न, जल और वायु की आवश्यकताओं से परे ले जाने के आश्चर्यजनक चमत्कार किए हैं। वस्तुतः वे सभी प्रकार की प्राकृतिक एवं स्वाभाविक आवश्यकताओं के ऊपर उठ गए थे। मानसिक, आध्यात्मिक और भौतिक शरीरों के पुनरुज्जीवन तथा परिपूरण के लिए योगीगण विभिन्न साधनाओं की शिक्षा देते हैं। जिस प्रकार हम भौतिक आहार को भौतिक भंडार से प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार प्राकृतिक आध्यात्मिक स्रोत से आध्यात्मिक आहार प्राप्ति की विधि का हम सर्वप्रथम वर्णन करेंगे। मानसिक जगत में किसी भी व्यक्ति के द्वारा पैदा की गई तरंगें कभी नष्ट नहीं होती। वे व्यक्तिगत चेतना में विशेष अनुकूलता के अवसर पर पुनः प्रवेश करने के लिए अत्यंत सूक्ष्म रूप में सदा विद्यमान रहती हैं। इसे समझाने के लिए एक बड़ा उपयुक्त दृष्टांत दिया जा सकता है। एक वाद्य यंत्र के तारों को एक स्वर विशेष में बांधने के बाद पियानो पर उस स्वर विशेष को बजाओ।
तुम देखोगे कि पियानो पर उस स्वर विशेष को बजाते ही उस वाद्य यंत्र के तार स्पंदित होने लगेंगे, भले ही वह पियानो से दूर रखा हो। लेकिन उससे ऊपर या नीचे के सुरों को पियानो पर बजाने का उस यंत्र पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसी प्रकार जब व्यक्ति अपनी चेतना के यंत्र में किसी स्वर विशेष को बांधता है तो मानसिक जगत में विद्यमान उसके अनुकूल विचारों को अपनी ओर आकृष्ट करता है। बुद्ध, ईसा तथा अन्य सभी अवतारों, संतों और ऋषियों की विचार तरंगें मानसिक आकाश में विद्यमान हैं। इसी तरह दूसरों की भी विचार तरंगें हैं। अतः हमें कल्याणप्रद तरंगों के संपर्क में आने की तथा अकल्याणकर से बचने की विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। अतएव अकल्याणकर विचारों के संक्रमण से बचने और उदात्त बनाने वाले विचारों के शुभ प्रभाव के प्रति स्वयं को उन्मुक्त करने के लिए आध्यात्मिक स्वास्थ्य विज्ञान सीखना आवश्यक है। इसके लिए एक विशेष योग प्रणाली का अभ्यास किया जाता है। सकारात्मक और शुद्धिकारक विचार तरंगों के संस्पर्श में आने के लिए व्यक्तिगत चेतना में कुछ परिवर्तन करने पड़ते हैं, जिससे उसका आवश्यकता पूर्ति के मुख्य प्रवाह के साथ संपर्क स्थापित हो सके। दृष्टांत के लिए सोचें कि यहाँ एक विद्युत ज्योति बल्ब है और दीवार पर एक बटन है। बटन दबाने से विद्युत बल्ब और विद्युत प्रवाह में संपर्क स्थापित हो जाएगा। उस बटन विशेष के द्वारा ही मैं संबंध स्थापित कर सकता हूँ। दीवार पर विद्यमान अन्य कई बटनों को दबाने पर भी जब तक मैं निर्धारित बटन को न दबाऊं, तब तक मुझे बल्ब से प्रकाश नहीं मिलेगा। इसी प्रकार हमारे व्यक्तिगत विचारों को शक्तिशाली आध्यात्मिक डायनामों के साथ जोड़ने के लिए मानव देह के किसी स्थान विशेष में विद्यमान एक विशेष बटन का उचित उपयोग करना पड़ता है। योग में इन विशेष स्थानों अथवा बटनों को कमलों के संकेत द्वारा दर्शाया गया है। अवश्य इन्हें सचमुच के कमल नहीं समझना चाहिए, ये सांकेतिक हैं। ध्यान का दूसरा पाठ। मस्तिष्क में भ्रूमध्य के स्तर पर एक श्वेत ज्योतिर्मय द्विदल पद्म की कल्पना करो, जिसके बीच में एक वृत्त है। पद्म ऊपर की ओर मुंह किए पूरा खिला हुआ है। चक्र के ऊपर पूर्ण चंद्र का प्रतीक विराजित है, जिससे शुद्ध श्वेत किरणें निकल रही हैं। सीधे बैठकर पूर्ण चंद्र से प्रसारित हो रही किरणों की स्पष्ट कल्पना करते हुए उस श्वेत पद्म का ध्यान करो। ऐसी भावना करो कि उन किरणों के माध्यम से विश्व के सभी महान आध्यात्मिक स्त्री पुरुषों के द्वारा पैदा की गई तथा मनोजगत में संचित की गई विचार तरंगें तुम्हारी ओर तेजी से प्रवाहित हो रही हैं। सोचो कि तुम्हारा प्रत्येक परमाणु उन तरंगों द्वारा परिपूर्ण हो रहा है। ऐसा संकल्प करो, मैं मनोजगत से उदात्त, शुद्धिकर, बलप्रद, शक्तिदायक विचारों को ग्रहण कर रहा हूं। अवतारों, ऋषियों, आचार्यों के द्वारा संचित भाव संपद का मैं अधिकारी हूं।
विश्व के सभी देश, काल, जाति और धर्म के सभी अवतारों की विचार शक्ति मेरी चेतना में विद्यमान कम से कम दस मिनट तक इस प्रकार ध्यान करने के बाद अपने स्थूल और सूक्ष्म शरीर की स्फूर्ति के लिए इस पाठ के दूसरे भाग, निम्नोक्त तीसरी पद्धति का अभ्यास करो। इस दूसरे भाग की साधना के पीछे सिद्धांत यह है कि हमारी स्थूल देह पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश इन पांच तत्वों के मिश्रण से बनी है। इन पांचों महाभूतों के कुछ विशेष गुण और शक्तियां होती हैं। इन महाभूतों के साथ संपर्क स्थापित कर हम विराट भंडार से अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं। यहां भी कुछ विशेष बटनों की सहायता से हम इन विराट शक्तियों में से किसी के भी साथ संपर्क स्थापित कर सकते हैं। ये संपर्क देह के भीतर स्थित कुछ केंद्रों को नियंत्रित करने तथा उन पर ध्यान करने से स्थापित होते हैं। इन केंद्रों को पद्म कहा गया है, लेकिन यह नहीं सोचना चाहिए कि उनमें कोई स्थूल पद्म होता है। जैसा कि मैंने पूर्व में ही कहा है, पद्म एक आध्यात्मिक प्रतीक है जिसका योगी गण सदियों से उपयोग करते आ रहे हैं। ध्यान की तीसरी पद्धति, सीधे बैठो तथा पीठ, गर्दन और सिर को एक सीध में रखो। मेरुदंड के सबसे निचले भाग में एक वृत्त के चारों ओर एक चतुर्दल लाल पद्म की कल्पना करो। पद्म पूरी तरह खिला हुआ है और उसका रंग चमकदार है और वह सुंदर है। उसका मुंह ऊपर की ओर है। इस चक्र पर एक समकोण त्रिभुज का प्रतीक अंकित है जिसका शिखर पीठ की ओर है। स्वच्छ, शुभ्र, उज्ज्वल प्रकाश युक्त इस त्रिकोण की कल्पना पद्म के रक्तवर्ण वृत्त की पृष्ठभूमि में करो। इस चक्र से सभी दिशाओं में ज्योति किरणें प्रसारित हो रही हैं, जो विराट पृथ्वी तत्व की शक्तियों के साथ संपर्क स्थापन की माध्यम है। सोचो कि तुम पृथ्वी माता के गुणों से अपनी समस्त सत्ता को पुनरुज्जीवित और शक्ति से पूर्ण कर रहे हो। आनंद और प्रसन्नता के साथ मन ही मन यह संकल्प करो, मैं पृथ्वी माता से दृढ़ता, स्थिरता और निश्चलता के सगुणों को अपने शरीर में प्रकट कर रहा हूं। हे विराट माथे, जागो, अपनी शक्ति से मुझे परिपूर्ण कर दो। आपने अपने वक्ष पर पर्वतों, सागरों और मैदानों को धारण कर रखा है। मुझे भी दृढ़ता से धारण किए रखो, जिससे मैं पूर्णता प्राप्ति के अपने लक्ष्य से च्युत न हूं। मेरा स्वास्थ्य, उद्देश्य, इच्छा शक्ति और आध्यात्मिक आदर्श दृढ़ प्रतिष्ठित हैं। जगत की कोई भी शक्ति मुझे डिगाने का साहस नहीं कर सकती। मैं पृथ्वी माता की तरह बलवान, दृढ़ एवं स्थिर हूं। इसके बाद मेरुदंड में जननेंद्रिय के स्तर पर एक अन्य पद्म की कल्पना करो। यह पद्म छह पंखुड़ियों का सिंदूरी रंग का है और एक वृत्त को आवृत किए है। वृत्त पर श्वेत बालचंद्र का प्रतीक है, जिससे किरणें निःसृत हो रही हैं। बालचंद्र का घुमाव पीछे की ओर है। कल्पना करो कि उन किरणों के माध्यम से विराट जल तत्व का प्राणवंत और स्फूर्तिदायक प्रभाव तुम में प्रवाहित हो रहा है। इसके साथ निम्नोक्त संकल्प करो, हे सबके सुहृत, उठो, जागो, अपनी शक्ति और विशेषताओं से मुझे परिपूर्ण कर दो। मैं विनम्रता, सज्जनता और अनुकूलता जैसे सगुण जल तत्व से प्राप्त कर रहा हूं। मैं दंभी और अहंकारी नहीं हूं। मैं सबसे दीन हूं, सबका दास हूं। किसी प्राणी की सेवा करना मेरा परम सौभाग्य है। जिस तरह पानी किसी भी परिवेश के साथ उसके गुणों को पूरी तरह से आत्मसात कर तथा अपने मौलिक स्वभाव का रंच मात्र भी त्याग किए बिना तालमेल बिठा लेता है, उसी प्रकार मेरा स्वभाव भी ऐसा है कि मैं सभी परिस्थितियों में अनुकूलताओं और प्रतिकूलताओं के साथ अपनी मौलिक पूर्णता को पूरी मात्रा और अनुपात में बनाए रखकर तालमेल बिठा सकता हूं। मैं जल तत्व के समान तरल, कोमल, नरम और लचीला हूं। मेरुदंड में नाभि के स्तर पर एक और पद्म की कल्पना करो। एक वृत्त को आवृत किए वह दश दल कमल अरुण वर्ण का है। उसके अरुण वर्ण की पृष्ठभूमि में एक और प्रतीकात्मक त्रिकोण है जिसका कोण सामने की ओर है। चमकदार किंतु स्निग्ध श्वेत प्रकाश से बना यह त्रिकोण अग्नितत्व का प्रतीक है। पिछले पाठ की तरह अपने मन को यह सुझाव दो कि इस प्रतीकात्मक त्रिकोण की स्निग्ध किरणों के माध्यम से तुम्हें अग्नितत्व के विश्वजनीन सगुण प्राप्त हो रहे हैं। निम्नोक्त संकल्प करो। हे पुरातन शक्ति, उठो, जागो और मुझे अपनी शक्ति से भर दो। मैं अग्नितत्व से तेज, पवित्रता और दूसरों को पवित्र करने की शक्ति प्राप्त कर रहा हूं। जिस प्रकार अग्नि सभी बाधाओं को पार कर जाती है, किसी से दमित नहीं होती और सदा विजयी होती है, उसी प्रकार मेरा स्वरूपभूत पूर्णत्व सभी बाधाओं को लांघ कर मेरे समक्ष प्रकट हो रहा है। मेरी आत्मा की अग्नि से सभी संक्रमण, संस्पर्श और संदूषणकृत मलिनता भस्म हो रही है। मैं अग्नितत्व की तरह नित्य शुद्ध, सदा उज्ज्वल, प्रकाशमय और सर्वशक्तिमान हूं। मैं अंतर्निहित अग्नि के स्पर्श से समस्त विश्व को पवित्र कर रहा हूं। अब मेरुदंड में हृदय के स्तर पर वृत्त को आवृत किए एक नील वर्ण के द्वादशदल पद्म की कल्पना करो। वृत्त पर दो विपरीत त्रिकोण अथवा षटकोण तारे का प्रतीक रखा हुआ है। इस उज्ज्वल किंतु स्निग्ध श्वेत प्रकाशमय प्रतीक से चारों ओर किरणें निकल रही हैं। इन किरणों के माध्यम से वायु तत्व के साथ व्यष्टि चेतना का संपर्क हो रहा है। अपने को इस भाव से पूर्ण करो कि तुम्हारे शरीर का प्रत्येक परमाणु वायु तत्व के गुणों से परिपूर्ण हो रहा है। निम्नोक्त संकल्प करो। आओ भाई, आओ, अपनी मुक्ति का स्पर्श मुझे प्रदान करो। अपने पूर्ण बल और अभिव्यंजना सहित मुझमें उठो, जागो। मैं वायु की तरह मुक्त हूं। जिस प्रकार वायु किसी के भी द्वारा सीमाबद्ध, आसक्त अथवा आबद्ध हुए बिना अपनी इच्छानुसार जहां चाहे आ जा सकती है, उसी प्रकार मैं भी किसी से आसक्त नहीं हूं।
मैं वायु की भांति मुक्त हूं और इच्छानुसार लिप्त अथवा निर्लिप्त हो सकता हूं। मैं प्रसन्नतापूर्वक आनंद पूर्णतर जीवन और पुनरुज्जीवन का संदेशवाहक बनकर सर्वत्र बिना किसी बंधन के विमुक्त प्रवाहित हो रहा हूं। मैं वायु तत्व की आत्मा हूं। इसके बाद गर्दन के स्तर पर मेरुदंड में भूरे रंग के सोलह पंखुड़ियों वाले तथा वृत्त को आवृत किए एक पद्म की कल्पना करो। वृत्त पर एक ज्योतिर्मय गोलाकार चक्र का प्रतीक है। इस चक्र से प्रकाश की किरणें सर्वत्र प्रसारित हो रही हैं तथा तुम्हारे और आकाश तत्व के बीच संपर्क स्थापित कर रही हैं। अपने भीतर प्रविष्ट हो रही तथा तुम्हारे रग रग में व्याप्त हो रही प्राण शक्ति का ध्यान करो। अब यह संकल्प करो, हे अनंत सर्वव्यापी विश्वजनीन तत्व, परम महिमान्वित होकर उठो, जागो, अपने तेज, असीमता और सर्वव्यापकत्व से मुझे परिपूर्ण कर दो। मैं आकाश तत्व की तरह असीम और व्यापक हूं। मैं उच्चतम देवदूतों, देवताओं और उपदेवताओं से लेकर पृथ्वी पर रेंग रहे निम्नतम प्राणी तक सभी का मूल तत्व हूं। मैं सभी की आत्मा हूं। मैं सभी में हूं और सभी मुझमें हैं। मैं धनी में हूं, निर्धन में हूं, बलवान में हूं, दीन में भी हूं। मैं बुद्धिमान में हूं, मूर्ख में भी हूं। मैं सुंदर में हूं, क्रूप में हूं। मैं सभी में सर्वत्र सारतत्व हूं। अपने को सभी में जानकर मैं अपने विचारों में संकीर्ण अथवा सीमित कैसे हो सकता हूं? मैं किसी से घृणा कैसे कर सकता हूं? मैं विश्व प्रेम, सहिष्णुता और समझ की सुरा पान कर मस्त हूं। मैं आकाश तत्व की आत्मा हूं। इन पाठों का दिन में कम से कम दो बार अभ्यास करो, तब धीरे धीरे तुम्हारा विशेष प्रकार का विकास प्रारंभ होगा। एक वर्ष तक इन पाठों का व्यवधान रहित अभ्यास करने पर तुम देखोगे कि तुम्हारे व्यक्तित्व में अद्भुत सगुणों का विकास हुआ है। तुम में सदा एक गहरी तृप्ति का बोध बना रहेगा, जो तुम्हें समस्त आवश्यकताओं और अपूर्णताओं के ऊपर उठा देगा। वस्तुतः तुम्हारा मन अत्यंत संपन्न हो जाएगा। आध्यात्मिक आदर्श की प्राप्ति के सुख की किसी सांसारिक आकांक्षा की पूर्ति से तुलना नहीं की जा सकती। सभी सांसारिक सुख एवं पदार्थ स्वरूपतः नश्वर हैं। किसी भी संपत्ति के तुम अनंत काल तक अधिकारी नहीं रह सकते। सांसारिक निधि के संचय से और अधिक संचय की इच्छा होती है। इसलिए यदि अनंत भंडार से आवश्यकता पूर्ति का उपाय सीखकर तुम लौकिक संपत्ति अर्जित और संचित करोगे, तो इससे तुम्हारी इच्छाओं एवं अशांति में और अधिक वृद्धि होगी। कोई भी सांसारिक संपदा व्यक्ति को संतुष्ट नहीं कर सकती। आध्यात्मिक ज्ञानार्जन से सभी पर आधिपत्य स्थापित हो सकता है। एक बार एक सम्राट की एक योगी से भेंट हुई। वह उसे अपने महल में ले गया। उसने कहा कि उसके पास अपार संपदा है तथा सभी इच्छित वस्तुएं हैं। उसने योगी को अपने साथ प्रार्थना के लिए देवालय चलने को कहा। योगी और सम्राट प्रार्थना करने लगे, लेकिन प्रार्थना के दौरान सम्राट ने भगवान से अधिक धन संपत्ति, अधिक शक्ति, अधिक आयु आदि की प्रार्थना की। प्रार्थना के समाप्त होने से पूर्व ही योगी उठकर जाने लगा।
सम्राट ने उसे रोका और पूछा कि वह क्यों जा रहे थे। संत ने उत्तर दिया, मैंने गलती की। मैं तो सोच रहा था कि मैं सम्राट से मिलने आया हूं। मुझे यह नहीं पता था कि मैं एक ऐसे क्षुद्रतम भिखारी के साथ हूं जैसा मुझे कभी नहीं मिला था। मैं ऐसे भिखारियों को जानता हूं जो कपड़े या रोटी के एक टुकड़े की भीख मांगते हैं, लेकिन यहां मैंने उनमें सबसे क्षुद्रतम भिखारी को पाया है जिसकी आवश्यकताएं इतनी ज्यादा हैं कि उसने एक सूची भगवान के समक्ष प्रस्तुत की है। सम्राट लज्जित हो गया और अपनी गलती पहचान कर सच्चा आध्यात्मिक जीवन यापन करने लगा। हमें सदा याद रखना चाहिए कि अपनी आध्यात्मिक पूर्णता की अभिव्यक्ति और विकास ही हमारी सबसे बड़ी आवश्यकता है, जिसकी पूर्ति की जा सकती है तथा जिसके द्वारा हम परमानंद और चिरजीवन प्राप्त कर सकते हैं। आसन और प्राणायाम। ध्यान में दिशा, काल, स्थान, आसन और प्राणायाम की भूमिका का विचार करने से पूर्व मैं एक तथ्य की ओर आपका ध्यान विशेष रूप से आकृष्ट करना चाहूंगा। सभी दिशाओं में भगवान हैं, सभी स्थानों पर भगवान हैं, भगवान सर्वत्र हैं, सत्य सर्वत्र है। अतः किसी स्थान विशेष में अथवा दिशा विशेष की ओर बैठने से अधिक आध्यात्मिकता प्राप्त नहीं होती। कई लोग सोचते हैं फिर किसी विशेष आसन में बैठने से अथवा विशेष प्रकार से श्वास प्रश्वास लेने से वे सिद्ध हो जाएंगे, लेकिन किसी भौतिक उपाय से सिद्धि कदापि प्राप्त नहीं हो सकती। फिर भी प्रारंभिक अवस्था में इन बाह्य नियमों के मात्र सहायक गौण अंगों के रूप में पालन से हमें बहुत लाभ हो सकता है। प्रारंभिक साधक को परिवेश की सभी अनुकूल परिस्थितियों तथा विचार प्रवाह की सहायता लेना चाहिए। फिर भी उच्चतर आध्यात्मिक विकास होने पर वह क्रमशः बाह्य परिस्थितियों से मुक्त हो जाता है। हमारा लक्ष्य मुक्ति है, देश, काल अथवा परिस्थितियों की दासता नहीं। सड़क के किनारे रोपे गए वृक्ष की चारों ओर से बाड़ द्वारा रक्षा करनी पड़ती है। बाड़ अपने आप में वृक्ष के बढ़ने और विकसित होने में किसी भी प्रकार का योगदान नहीं करती। वस्तुतः वह एक समय बाद वृक्ष की वृद्धि में बाधक होती है। फिर भी क्षतिकारक तत्वों के आक्रमण से रक्षा के लिए पौधे के बलवान वृक्ष बनने तक बाड़ बनाए रखनी पड़ती है। ध्यान की साधना के लिए जिन सहायक उपायों का उपदेश दिया जाता है, उन्हें हमारी आध्यात्मिकता के छोटे से पौधे के लिए बाड़ स्वरूप समझना चाहिए। वृक्ष के बड़े हो जाने पर बाड़ हटा लेना चाहिए। मंदिर, क्रिया, अनुष्ठान, आचार्य, पुस्तकें, आहार संबंधी नियम इत्यादि हमारे आध्यात्मिक पौधे की कुछ समय तक रक्षा कर सकते हैं, लेकिन उसके बड़े हो जाने पर क्रिया, अनुष्ठान आदि की कंटीली बाढ़ वृक्ष को ही मार डाल सकती है। नियमों का विचार और विवेकपूर्वक पालन करो, लेकिन वे तुम्हारे पौरुषत्व को पंगु न करें। किसी के भी दास मत बनो। दिशा के संबंध में एक अत्यंत सुंदर घटना का वर्णन सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक के जीवन में मिलता है।
एक बार वे एक प्रसिद्ध मंदिर में गए। गुरु नानक को छोड़ सभी व्यक्ति विग्रह की ओर मुंह करके बैठे, लेकिन वे मूर्ति की ओर पीठ करके ध्यान करने लगे। एक पुजारी ने उन्हें धक्का देकर पूछा कि वे विपरीत दिशा में क्यों बैठे हैं। गुरु नानक ने शांत स्वर में पूछा, मैं सही दिशा नहीं जानता, क्या आप मुझे बताएंगे? मूर्ति की ओर इशारा करके पुजारी ने कहा, क्यों, क्या तुम्हें वे भगवान नहीं दिखते? गुरु नानक ने मुस्कुराकर देवालय से भिन्न दिशाएं दिखाते हुए कहा, मुझे तो वहां भी दिखते हैं। वस्तुतः मुझे तो सर्वत्र दिखते हैं। क्या तुम मुझे ऐसा स्थान बता सकते हो जहां वे न हों? क्या तुम यह कहना चाहते हो कि भगवान केवल इस पत्थर की मूर्ति में ही हैं, यही ना? गुरु नानक के लिए सभी दिशाएं ध्यान के लिए उपयुक्त दिशाएं थीं, लेकिन हम अभी आरंभ ही कर रहे हैं, अतः हमें कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। ध्यान करते समय यथासंभव पूर्व की ओर मुंह करके बैठो। पृथ्वी प्रतिदिन पश्चिम पूर्व दिशा में घूमती है, अतः पूर्व की ओर मुंह करके बैठने से हम उसकी गति की दिशा में बैठते हैं। हम रेल या बस में जिस दिशा में वह चल रही है उसी ओर मुंह करके बैठते हैं। यह भी उसी प्रकार है। तुम्हें पता होगा कि कुछ लोगों को पीछे की ओर मुंह करके बैठने से चलती मोटर में अस्वस्थता होती है। ऐसा देखा गया है कि ध्यान के समय हमारे स्नायु अत्यंत संवेदनशील हो जाते हैं और जरा सी असुविधा अत्यंत विक्षेपकारी महसूस होती है। अन्य समय हम इन प्रवाहों के प्रति इतने संवेदनशील नहीं होते, लेकिन ध्यान के समय जब हम अपने व्यक्तित्व के सभी अंगों को समरस और सुस्थिर करने का प्रयत्न कर रहे होते हैं, तब यह विपरीत प्रवाह अत्यंत वेग से अनुभव होता है। यहां एक और तथ्य का उल्लेख करना अप्रासंगिक नहीं होगा। सोते समय हमारे स्नायुओं को पूर्ण समरसता की स्थिति में होना चाहिए। उस समय थोड़ा सा भी विक्षेप अशांति और क्षोभ पैदा कर देता है। अतः सिर को पूर्व अथवा दक्षिण दिशा में रखकर पश्चिम अथवा उत्तर की ओर देखते हुए सोना सदा लाभदायक है। अनिद्रा के बहुत से रोगी केवल शैया के पुनर्विन्यास द्वारा सिर को सही दिशा में रखने से ही ठीक हो जाते हैं। और यदि ध्यान के समय पूर्व दिशा में मुंह करके न बैठ सको तो उत्तर दिशा में मुंह करके बैठो। उत्तर दिशा उन्मुख हो बैठने का कारण यह है, ध्रुवीय चुंबकीय तरंगें दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर प्रवाहमान रहती हैं। उत्तरोन्मुखी हो बैठने से हम इस प्रवाह की दिशा में मुंह करके बैठते हैं और दक्षिण की ओर सिर करके सोने से यह प्रवाह हमारे सिर से पैर की दिशा में प्रवाहित होता है। यहां पूर्व पश्चिम गति से थोड़ा अंतर दिखाई देगा। पृथ्वी के परिक्रमण में हम भी उसके साथ घूमते हैं, लेकिन ध्रुवीय चुंबकीय प्रवाह में हम प्रायः स्थिर बने रहते हैं और प्रवाह हमारे ऊपर से प्रवाहित होता है। अतः सोते समय उस दिशा में सिर रखना उचित है जिस दिशा से प्रवाह आ रहा है, और ध्यान में उस ओर मुंह करना उचित है जिधर प्रवाह जा रहा है, अर्थात उत्तर दिशा में। अब काल के विषय में चर्चा करें।
योगियों ने प्रयोगों तथा प्रकृति के सूक्ष्म निरीक्षण द्वारा यह पता लगाया है कि एक दिन के 24 घंटों में चार काल ऐसे होते हैं जब प्रकृति कुछ समय के लिए शांत हो जाती है तथा प्रकृति में सभी कुछ समरस और संतुलित हो जाता है। इन अवसरों पर पशु पक्षी, पेड़ पौधे सभी एक शांति का अनुभव करते हैं। इन चार काल खंडों को संधिकाल कहा जाता है, जो प्रत्येक 45 मिनट का होता है। यह संधि के साढ़े बाईस मिनट पूर्व प्रारंभ हो, उसके साढ़े बाईस मिनट बाद तक रहता है। प्रथम संधिकाल सूर्योदय है, दूसरा मध्यान्ह जब सूर्य भ्रूमध्य को पार करता है, तीसरा सूर्यास्त और चौथा मध्यरात्रि। योगाभ्यासी साधक को अपनी दिनचर्या और गतिविधियों की व्यवस्था इस तरह करनी चाहिए कि ध्यान के लिए अनुकूल इन समयों का, सबका नहीं तो कम से कम दो का लाभ उठा सके। पृथ्वी की गति विषयक कारण के अतिरिक्त एक और कारण है जिससे, विशेषकर भारत में, ये चार कालखंड ध्यान के लिए बहुत अनुकूल माने जाते हैं। अनादिकाल से सभी बड़े बड़े स्त्री पुरुषों में यह परंपरा रही है कि वे ईश्वर या अपने उच्चतम आदर्श का चिंतन कर इन चार कालों में कुछ समय के लिए शांति का आस्वादन करते रहे हैं। सभी योगी और ध्यानपरायण व्यक्ति इन चार कालों में ध्यान करते हैं। अतः भारत में दिन के इन चार कालों में एक अत्यंत प्रभावशाली आध्यात्मिक प्रवाह का अनुभव होता है। युवा संन्यासी के रूप में जब मैं वाराणसी में निवास कर रहा था, तब कभी कभी किसी कारण मुझे अपना नियमित ध्यान करने की इच्छा नहीं होती थी। लेकिन मेरा सौभाग्य था कि भोर में एक अत्यंत सशक्त मानवीय अलार्म या पुकार द्वारा मेरी नींद खुल जाती थी, जो मुझे जागने और प्रातःकालीन ध्यान करने का आह्वान करती थी। सूर्योदय के पूर्व एक व्यक्ति आश्रम के पास वाली सड़क से एक सुंदर भजन गाता हुआ निकलता था। उस गीत के शब्द अभी भी मेरे कानों में गूंज रहे हैं। उठ जाग बावरे भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोता रे, उठ जाग रे आंखें खोल जरा, सारा जग कब का जागा रे। स्तुति ईश की पंछी गाते हैं, तरु पुष्प चकित हो ताक रहे। श्रेष्ठ सभी से खुद को माने, एक तू ही मानव दंभ भरा रे। अलस खाट पर पड़ा पड़ा जीवन निर्लज्ज गमवाता रे। उठ जाग बावरे। वह अदृश्य गायक उस गीत के बोलों के माध्यम से मुझे मानो सदा एक विशेष संदेश भेजता था। यह संदेश आलस्य, निद्रा और तमोगुण के मुंह पर छाए प्रभाव को दूर कर मेरी आध्यात्मिक चेतना को जागृत करने में कभी असफल नहीं हुआ। मैं उस व्यक्ति को, जो मेरे लिए एक रूपविहीन दैवी वाणी के समान था, धन्यवाद देते हुए आभार प्रदर्शन करता हूं।
अन्य समय बनारस में गंगा के किनारे टहलते हुए मैं हजारों लोगों को सूर्यास्त के समय शांति से बैठकर ध्यान करते पाता था। मेरी ध्यान करने की विशेष इच्छा न होते हुए भी परिवेश का अत्यंत प्रबल प्रभाव मुझे कोई उचित स्थान खोजकर शांति से ध्यान में बैठने के लिए बाध्य करता था। प्रत्येक निष्ठावान योगाभ्यासी जानता है कि सूक्ष्म विचार तरंगों का ध्यान की साधना पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। फिर भी यदि तुम किसी कारण उपर्युक्त चार अनुकूल संधिकालों का लाभ न उठा सको तो ध्यान का समय इस तरह निर्धारित करो कि उसमें कम से कम व्यवधान हो और प्रतिदिन उस समय नियमपूर्वक ध्यान करो। अपने सतत अभ्यास द्वारा तुम अपने चारों ओर एक वातावरण का निर्माण कर सकोगे और इसके प्रभाव से साधना के लिए प्रेरित होगे। मान लो तुम अपनी घड़ी में प्रतिदिन प्रातःकाल आठ बजे चाबी भरने के अभ्यस्त हो। अब यदि किसी दिन तुम चाबी देना भूल जाओ और तुम्हें अचानक याद आवे कि चाबी भरने का समय हो गया है और तुम अपनी घड़ी में समय देखो तो तुम पाओगे कि उस समय ठीक आठ बजे हैं। ठीक समय पर किसी काम को करने वाले प्रत्येक व्यक्ति के साथ ऐसा होता है। प्रतिदिन भोर में जल्दी उठने वाले को अलार्म घड़ी की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि उसके स्नायुओं से ही यह कार्य हो जाता है। सर्वदा निश्चित समय पर अपना ध्यान करो और यह समय तुम्हारी साधना को दृढ़ प्रतिष्ठ कर देगा। अब स्थान के महत्व की बात। तुम में से बहुतों को यह अनुभव हुआ होगा कि जब तुम किसी अपूर्व सुंदर प्राकृतिक दृश्य के बीच होते हो तो अनायास ही तुम्हारा मन अनंत में उड़ान भरने लगता है। प्रकृति के इस वैभव के समक्ष सांसारिक भाव विलुप्त होते प्रतीत होते हैं। ऐसे स्थान स्वाभाविक रूप से ध्यान के लिए उपयुक्त हैं। यदि संभव हो तो ध्यान खुले में करना चाहिए। सुदूर प्रांतर में दृष्टि निक्षेप करनी चाहिए और खुले आकाश का चिंतन करते हुए सभी सीमाओं से परे जाने का प्रयत्न करना चाहिए। सागर के किनारे या पर्वत के शिखर पर अथवा नदी के तट पर अथवा ऐसे ही किसी खुले स्थान में जहां से तुम अपनी दृष्टि दूर दूर तक ले जा सको, बैठकर विस्तृत आकाश को देखो। तुम देखोगे कि धीरे धीरे तुम्हारे मन में शून्यता का एक भाव आ रहा है। तुम्हारी सभी चिंताएं, क्षुद्र विचार, सीमित भावनाएं शनैः शनैः दूर हो जाएंगी और तुम स्वाभाविक रूप से ध्यान की स्थिति प्राप्त करने लगोगे। लेकिन मैं जानता हूं कि बहुत से लोगों के लिए अपने दैनिक ध्यान के लिए ऐसा परिवेश प्राप्त करना कठिन है। लेकिन गर्मी की छुट्टियों में जब तुम शहर के कोलाहल और उत्तेजनामय वातावरण से दूर जाओ तो प्रकृति माता के शांतिदायक आकर्षण और प्रभाव से युक्त ऐसे प्राकृतिक ध्यान का आनंद लेना न भूलो। अपनी छुट्टियों के कम से कम कुछ दिन तो तुम इस तरह बिता सकते हो। उसकी स्मृति तुम्हारे मन में बनी रहेगी और वर्ष भर तुम्हारी सहायता करती रहेगी। सुंदर प्राकृतिक दृश्य के बदले यदि कर सको तो एक कमरा अलग से ध्यान के लिए सुरक्षित कर लो। यदि यह संभव न हो तो कमरे का एक कोना केवल ध्यान हेतु निश्चित कर लो। उस सुरक्षित कमरे अथवा कोने में ध्यान के अतिरिक्त और कुछ न करो।
उसे स्वच्छ रखो और अपने निजी ढंग से उसमें पवित्रता और भगवत भाव जोड़ने का प्रयत्न करो। यदि कुछ धार्मिक चित्र और प्रतीक तुम्हें अच्छे लगते हों तो उन्हें वहां रखो। यदि धूप अथवा सुगंधित द्रव्यादि से तुम्हारे मन में भगवत भाव जागता हो तो धूप बत्ती को जलाओ अथवा अगरू आदि को वहां छिड़को। यदि पुष्पों में तुम्हें विशेष पवित्रता और धार्मिक भाव दिखाई दे तो पुष्पों को कमरे में सजाओ। जब तुम अपने इस छोटे से देवालय में जाना चाहोगे तो शारीरिक और मानसिक रूप से शुद्ध न होने पर तुम्हें थोड़े संकोच का अनुभव होगा। इस संकोच का तुम्हारे मन पर क्रमशः ऐसा प्रभाव पड़ेगा कि उस पवित्र स्थान का स्मरण मात्र ही तुम्हें पर्याप्त सचेत कर देगा तथा तुम्हारे मन से सभी अपवित्र और हीन विचारों को धीरे धीरे दूर करने में सहायक होगा। अपने देवालय में ध्यान के लिए जाने पर स्थान का पवित्र परिवेश तुम्हारी सत्ता में व्याप्त हो जाएगा और तुम स्वयं को काफी उन्नत अवस्था में पाओगे। वस्तुतः मंदिर, गिरजी, देवालयों के निर्माण के पीछे यही मनोवैज्ञानिक कारण है। वस्तुतः बाह्य देवालयों का वास्तविक लाभ और उपयोगिता तो अपने देह और मन को क्रमशः एक देवालय में, परमात्मा के जीवंत मंदिर में, सर्वश्रेष्ठ देवालय में परिणत करना है। फिर भी मैं तुम्हें स्मरण दिलाता हूं कि यह केवल एक गौण उपाय है। यह छोटे वृक्ष के चारों ओर उसके बड़े होने तक एक बाड़ लगाने जैसा है। अतः एक छोटे से देवालय तक सीमित मत रहो, अपने कोने में ही न बंध जाओ। सभी स्थान भगवान के स्थान हैं। प्रत्येक स्थान पवित्र है। दक्षतापूर्वक तैरना सीखने तक हम गहरे पानी में जाने का खतरा मोल नहीं ले सकते। साधना की प्रारंभिक अवस्था में व्यवधान रहित ध्यानाभ्यास के लिए हम एक सुविधाजनक स्थान चुन लेते हैं, लेकिन हमें जीवन भर वहीं नहीं अटके रहना चाहिए। हठयोग नामक योग की एक प्रणाली में आसनों के विषय में विस्तृत विवेचन किया गया है, लेकिन उस प्रणाली में बताए गए आसन और मुद्राएं ध्यान और एकाग्रता के लिए अनिवार्य नहीं है। अब हम ध्यान की साधना के लिए उपयोगी मुख्य आसनों का वर्णन करेंगे। एक कुर्सी पर सीधे उन्नत देह बैठो। कुर्सी न तो बहुत ऊंची हो, न बहुत नीची, न बहुत कड़ी, न बहुत नरम। अथवा यदि तुम्हें अच्छा लगे तो जमीन पर एक गद्दी पर बैठो। अपने मेरुदंड को सीधा रखो और पीठ, कमर और गर्दन को एक सीध में रखो। सिर उन्नत रहे, आंखें अर्धनिमीलित हों तथा मन ही मन भ्रूमध्य में बिना तनाव के अपनी दृष्टि निबद्ध करो। ध्यान के लिए यह सीधा और उन्नत आसन कई दृष्टियों से आवश्यक है। सबसे स्पष्ट कारणों में से एक तो यह है कि इससे शरीर के सभी अंग अपनी सही स्थिति में बने रहते हैं तथा देहतंत्र पर अधिक बोझ डाले बिना अपना कार्य ठीक से करते रहते हैं। यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि यह आसन शारीरिक स्वास्थ्य और सामान्य आरोग्य के लिए बहुत उपयोगी है।
यदि भौतिक शरीर कोई बाधा न पहुंचाए तो ध्यान करना आसान हो जाता है। ध्यान में हमें देह की विस्मृति हो जानी चाहिए। यदि देह कष्ट दे तो यह संभव नहीं होगा। इस आसन में बैठने का आध्यात्मिक लाभ यह है, जब कभी हम अपने विचारों को उन्नत करने का प्रयत्न करते हैं, तब मेरुदंड के निम्नतम भाग से एक ऊर्ध्वगामी प्रवाह मस्तिष्क के केंद्रों की ओर बहने लगता है। मेरुदंड की सीधी खड़ी अवस्था में ही उसे ऊपर जाने का व्यवधान रहित खुला मार्ग मिलता है। जरा सी भी बाधा होने पर प्रवाह नीचे की ओर जाने को बाध्य होता है, जिससे देह मन संयंत्र में प्रतिक्रिया होती है। जब कभी हम शोक, निराशा और अवसाद के भाव पर विजय पाते हैं, तब हमारी मनःस्थिति के प्रथम लक्षण के रूप में हम तत्काल सीधे हो जाते हैं। इसका स्पष्ट कारण यह है कि निराशा को दूर करने पर मेरुदंड के भीतर का प्रवाह हमें सीधे होने को बाध्य कर ऊपर जाने का अपना मार्ग बना लेता है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि सही आसन बनाए रखने से अवसादपूर्ण विचारों को दूर रखा जा सकता है। यदि फर्श पर बैठना चाहो तो मैं एक या दो आसन तुम्हें बताऊंगा, जिनमें कुर्सी में बैठने की तुलना में कुछ अधिक फायदे हैं। लेकिन बताने से पूर्व मैं याद दिलाना चाहता हूं कि तुम्हें वे कष्टप्रद और कठिन तथा लाभप्रद के बदले अधिक हानिकारक लग सकते हैं। तुम लोग फर्श पर बैठने के आदी नहीं हो, अतः तुम्हारे जोड़ लचीले नहीं हैं। मैंने कहा है कि फर्श पर बैठने के कुछ फायदे हैं, केवल इसलिए अपनी नैसर्गिक प्रकृति के विरुद्ध ऐसा करने का प्रयत्न मत करो। हम हिंदुओं को बचपन से जमीन पर बैठना सिखाया जाता है। हमारी हड्डियां, मांसपेशियां और जोड़ ऐसे बने हैं कि हमें पैर लटकाकर कुर्सी पर सीधे बैठना कठिन लगता है। मुझे ऐसा लगता है, पर यदि मैं पालथी मारकर बैठूं तो मैं अपने शरीर को झुकाए बिना घंटों बैठ सकता हूं। यदि तुम फर्श पर बैठो तो प्रसिद्ध पद्मासन में बैठने का प्रयत्न करो। दाहिने पैर को बाईं जंघा पर और बाएं पैर को दाहिनी जंघा पर रखो और तलुओं को ऊपर की ओर रखो। इस तरह जांघों पर रखे तुम्हारे पैरों से एक तिरछा दबाव तुम्हारे घुटनों को पहले नीचे दबा देगा और बाद में तुम्हारी कमर को सामने की ओर ढकेलेगा। इससे तुम्हारा मेरुदंड सीधा होकर बंध जाएगा। इस आसन में ध्यान करने के लिए बैठने पर झुकना असुविधाजनक लगेगा। इस आसन से ध्यान के लिए सही शारीरिक स्थिति प्राप्त होगी। दूसरा आसन स्वस्तिकासन है। पैरों को जंघा पर रखने के बदले पिंडली और जांघ के बीच घुटनों के भीतर घुसाकर रखो। दाहिने पैर का अंगूठा बाएं घुटने के खोखले में हो। बाएं पैर की अंगुलियों को बाएं हाथ से पकड़ो और दूसरे हाथ को दाहिने पैर के नीचे डालकर बाईं पैर की अंगुलियों को दाहिने घुटने के खोखले में डाल दो। हथेलियों को अपनी गोद में, दाहिनी को बाईं पर ऊपर की ओर किए रखो। पद्मासन की तरह इस आसन का भी लाभ यह है कि यह आसन भी एक तनाव पैदा करता है, जिससे मेरुदंड पूरी तरह सीधा हो रहता है। स्वस्तिक शब्द का अर्थ है शांति और सफलता और पद्म का अर्थ है कमल।
इतना सब होते हुए भी यह अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि जमीन पर बैठने से अथवा किसी आसन विशेष में बैठने से सिद्धि प्राप्त नहीं हो जाती। तुम्हें नियमित अभ्यास तथा सम्यक जीवन द्वारा अपने मन को नियंत्रित करना होगा। आसनादि अन्य उपायों का सहायक अंगों के रूप में अनुष्ठान करना चाहिए और यदि फर्श पर बैठने में कठिनाई हो तो कुर्सी पर अवश्य बैठो। जो अन्य नहीं कर सकते उसे करने के दर्प या कुतूहल से प्रेरित मत हो। अब प्राणायाम की चर्चा करें। श्वास प्रश्वास हमारी मनस्थिति का सुस्पष्ट सूचक है। किसी व्यक्ति के श्वास प्रश्वास को देखकर बड़ी आसानी से उसके मानसिक गठन का पता लगाया जा सकता है। जिसका श्वास प्रश्वास दूसरे सुन सकें, जो भारी, स्थूल, असंतुलित अथवा हल्का श्वास लेता है, वह असुसंस्कृत मन वाला व्यक्ति होता है। एक विशेष प्रकार का लघु श्वास अल्पायु का संकेतक है। सत्य तो यह है कि कोई भी मानसिक विक्षेप तत्काल श्वास की अनियमितता में परिलक्षित होता है। जब कभी हम उद्विग्न, क्रोधित अथवा किसी वासना से अभिभूत होते हैं, तब हमारी श्वास असम और छिछली हो जाती है। इसके विपरीत श्वास प्रश्वास शांति और स्थैर्य के संकेतक हैं। गहरी और संयमित श्वास प्रश्वास द्वारा हम चंचल मन को आसानी से नियंत्रित कर सकते हैं। प्राणायाम अर्थात सम्यक श्वास प्रश्वास के विज्ञान की शिक्षा ध्यान साधना के सहायक अंग के रूप में दी जाती है। निम्नोक्त पद्धति सबसे आवश्यक, मूलभूत और महत्वपूर्ण विधि है तथा ध्यानाभ्यासी साधक को इसका प्रतिदिन अभ्यास करना चाहिए। प्राणायाम की प्रथम विधि। अपने फेफड़ों की पूरी शक्ति के साथ बिना आवाज किए गहरी सांस लो। अब बिना रोके उतने ही धीरे धीरे और हल्के से सांस को वहीं लय बनाए रखकर बाहर निकालो। लय का हमारे कल्याण तथा भौतिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक प्रगति में विशेष स्थान है। लयपूर्वक किए गए प्रत्येक कार्य का हमारे देह मन संयंत्र पर शांतिकर और विश्रामदायक प्रभाव पड़ता है, जबकि लय खंडित होते ही विभ्रम और अव्यवस्था पैदा हो जाती है। इसलिए श्वास प्रश्वास के तबले को बेताल नहीं होने देना चाहिए। गहरी और लयबद्ध श्वास के द्वारा हम बहुत से शारीरिक एवं मानसिक विक्षेपों को दूर कर सकते हैं। हिंदू योगियों ने प्राण विज्ञान का सूक्ष्मतापूर्वक अध्ययन किया है तथा उस विषय में अनेक प्रयोग किए हैं। यहां तक कि उन्होंने हमारी समस्त मानवीय गतिविधियों में सफलता और सम्यक सुखभोग के लिए अलग अलग प्राणायाम विधियां खोज निकाली हैं। योगियों का कथन है कि विभिन्न प्रकार के प्राणायामों से वाक, पापिण, पाद, पायु और उपस्थ इन पांच कर्मेंद्रियों को सुचारू रूप से नियंत्रित और संयत किया जा सकता है। प्राणायाम की द्वितीय विधि। पूर्वोक्त कथनानुसार सही आसन में बैठो।
दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासापुट को बंद करो और बाएं नासिका रंध्र से धीरे धीरे श्वास अंदर खींचो। ऐसा करते समय बाएं हाथ की अंगुलियों पर चार की गिनती करो। ओम शब्द का मन ही मन दीर्घ उच्चारण करते हुए गिनती के लिए उपयोग करो, अर्थात चार ओंकार में श्वास अंदर खींचो। इसके बाद बायां नासापुट भी दाहिने हाथ की अनामिका और मध्यमा अंगुलियों द्वारा दबाकर बंद कर दो। दोनों नासिका रंध्रों को बंद किए अंगुलियों पर सोलह बार ओम की गिनती करते हुए श्वास रोके रखो। इसके बाद दाहिना नासा रंध्र खोल दो और धीरे धीरे आठ बार ओम की गिनती करते हुए श्वास बाहर निकाल दो। अब बिना व्यवधान के इसी प्रक्रिया को विपरीत दिशा से करो, अर्थात दाहिनी ओर से श्वास लो, दोनों नासिका रंध्रों को बंद कर श्वास रोको और बाएं नासारंध्र से बाहर निकालो। ओम की गिनती उतनी ही बार, अर्थात क्रमशः चार, सोलह और आठ बार करो। ये एक पूरा प्राणायाम हुआ। नासिका रंध्रों को एक के बाद एक बदलते हुए यह करते जाओ। प्रतिदिन दो बार तीन प्राणायाम करो। यदि तुम समय अवधि बढ़ाना चाहो तो चार, सोलह, आठ के अनुपात में बढ़ाओ, यथा छह, चौबीस, बारह। लेकिन ऐसा धीरे धीरे करना चाहिए जिससे अधिक कठिनाई न हो। यहां स्वामी द्वारा कही गई प्राणायाम की मात्राओं को विशेषज्ञ के मार्गदर्शन बिना बढ़ाना अथवा उनके द्वारा बताई गई कम से कम संख्या से आगे बढ़ना बुद्धिमानी का कार्य नहीं होगा। इस परंपरागत चेतावनी के कारण पर लोग शंका करते हैं। वह यह है, प्राणायाम अप्राकृतिक उपाय से हमारे देह यंत्र में विद्यमान ऊर्जा को जगाता है। यदि साधक पर्याप्त प्रगति कर इस ऊर्जा के नियंत्रण में समर्थ न हो तो यह ऊर्जा कुछ लोगों में तथा कुछ परिस्थितियों में शारीरिक, मानसिक अथवा नैतिक सत्यानाश कर सकती है। संभवतः किसी को लगे कि प्राणायाम, श्वास निरोध न करने से उसकी कुछ हानि हो रही है। इस संदर्भ में यह याद रखना चाहिए कि सभी साधनाओं से अनायास ही प्राणायाम, सही अर्थों में प्राण अर्थात शारीरिक एवं मानसिक स्तर पर कार्यरत ऊर्जा का नियमन हो जाता है तथा प्रसुप्त आध्यात्मिक ऊर्जा जागृत होती है। लेकिन ऐसा स्वाभाविक और बिना खतरे के किंतु अधिक धीरे होता है। संपादक, मैंने मेरुदंड में उठने वाले शक्ति प्रवाह का उल्लेख किया है। मेरुदंड में विद्यमान मार्ग को सुषुम्ना कहते हैं। इसके दोनों ओर ईड़ा और पिंगला नामक दो प्रवाह हैं। इनका विस्तृत विवेचन बाद में किया जाएगा। उपर्युक्त प्राणायाम के समय जब तुम दोनों नासिका रंध्र बंद कर श्वास भीतर रोको, तब अपने आप ऐसा प्रबल संकल्प करो कि जिस ऊर्जा श्वास नहीं को तुमने रोक रखा है, वह ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना के मिलन स्थान मेरुदंड के निम्नतम स्थान तक पहुंच गई है। सोचो कि सुषुम्ना के निम्नतम स्थान में यह ऊर्जा इस मार्ग को जो बंद अथवा रुद्ध हो गया है, खोलने के लिए जोर से दबाव डाल रही है। यदि तुम पूर्वोक्त चारों संध्याओं के समय ध्यान करते हो तो इस प्राणायाम का ध्यान के पूर्व दो बार अभ्यास करने का, विशेषकर चौथे ध्यान के पूर्व करने का प्रयत्न करो।
प्राणायाम की तीसरी विधि। योगियों ने निम्नोक्त प्राणायाम पद्धति की बहुत प्रशंसा की है। इसके अभ्यास से व्यक्तित्व अत्यंत आकर्षक हो जाता है। विश्व बंधुत्व की भावना जागती है, मन प्रसन्न रहता है तथा शारीरिक सौंदर्य, वाणी के माधुर्य और आयु में वृद्धि होती है। यह प्रणाली अत्यंत सरल है तथा कभी भी की जा सकती है। ओठों को सिकोड़कर सीटी बजाने की स्थिति में लाओ। इसके बाद धीरे धीरे श्वास अंदर खींचो और फेफड़ों को पूरा भर लो। अब ओठ बंद कर लो और एक घूंट लेकर मुंह बंद रखे हुए नासिका से श्वास बाहर निकालो। इस विधि को अपनी सुविधानुरूप दिन में जितनी बार चाहो किया जा सकता है। खुले स्थान में इसका अभ्यास करने से बहुत लाभ होता है। इससे निराशा, अवसाद, शोक, निरुत्साह तथा विभिन्न मनोग्रंथियों से अप्रभावित रहने की शक्ति मिलती है। अवश्य प्राण के नियमन में बहुत सी बातें हैं जिनके विस्तार में मैं नहीं जा रहा हूं, लेकिन मैं तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं कि सभी विषयों में विस्तारित विवरण होता है। मौलिक सिद्धांत को हृदयंगम करने के बाद परिस्थिति के अनुसार स्वयं को ढाला जा सकता है। सामान्य नियम यह है कि श्वास प्रश्वास को गहरा और लयबद्ध रूप से करना सबसे महत्वपूर्ण और लाभदायक है। ऐसा होने पर ध्यान करना आसान हो जाएगा और उसमें अधिक बाधाएं नहीं होंगी। हमारा उद्देश्य विभिन्न प्रकार से श्वास लेना नहीं है, बल्कि देह और मन को शांत एवं स्थिर करना है, ताकि वे हमारे मुख्य उद्देश्य ध्यान में बाधा न बने। कुंडलिनी जागरण। कुंडलिनी के विषय में चर्चा करने के पूर्व मैं इन ध्यान प्रणालियों के पीछे निहित सिद्धांत के बारे में बताना चाहूंगा। सभी छह भारतीय दर्शन प्रणालियों का सार इस एक वाक्य में संक्षेपित किया जा सकता है। प्रत्येक आत्मा अव्यक्त ब्रह्म है। अंतः प्रकृति एवं बहिः प्रकृति के नियमन द्वारा उस अंतर्निहित ब्रह्मत्व को व्यक्त करना जीवन का लक्ष्य है। स्वामी विवेकानंद। हिंदू धर्म के सभी मतवादों तथा योग की विभिन्न शाखाओं का यह चरम निष्कर्ष है कि हम जीवन में जो कुछ उपलब्धि करना चाहते हैं वह हमारे भीतर विद्यमान है। आध्यात्मिक ही नहीं, अपितु भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति का अनंत भंडार हमारे भीतर है। यदि हमें उस अनंत भंडार से संपर्क स्थापित करने का उपाय पता चल जाए तो जीवन में हमें किसी भी वस्तु की कमी नहीं रहेगी। हमारी सभी आवश्यकताएं, मांगें, आशाएं और आकांक्षाएं भीतर से ही पूर्ण हो जाएंगी। इस आधारभूत सिद्धांत को स्वीकार कर विभिन्न योग संप्रदायों ने अंतर्निहित देवत्व को जगाने के उपाय खोजे। यह किसी अप्राप्त वस्तु की प्राप्ति का या अर्जन का प्रश्न नहीं है, अपितु यह तो जागरण अथवा अभिव्यक्ति का विषय है जिस पर विभिन्न दर्शन शास्त्रों ने विवेचन तथा विभिन्न योग प्रणालियों ने प्रयोग किए हैं। अतः तुम्हें इस सुनिश्चित निष्कर्ष को सदा याद रखना चाहिए कि जिस उच्चतम सिद्धावस्था को तुम प्राप्त करना चाहते हो वह ठीक उसी प्रकार तुम में विद्यमान है, जिस प्रकार एक विशाल वृक्ष के रूप में विकसित होने की संभावना एक छोटे से बीज में विद्यमान रहती है।
हम अपनी पूर्ण विकसित अवस्था में जो कुछ होना चाहते हैं, वह अत्यंत सूक्ष्म अव्यक्त संभावना के रूप में हम में विद्यमान है। प्रश्न यह है कि पूर्णता के इस अनभिव्यक्त बीज की अभिव्यक्ति कैसे हो। तंत्र शास्त्र की एक विशेष योग प्रणाली में इस उपाय का वर्णन है, जिसका अब हम विवेचन करने जा रहे हैं। मैं इस शास्त्र की अति संक्षिप्त जानकारी तुम्हें दूंगा। तुम में से अनेक राजयोग के महान प्रणेता महर्षि पतंजलि के नाम से परिचित होंगे। ऐसी मान्यता है कि वे बुद्ध के बाद तथा ईसा के पूर्व तीसरी से पांचवी शताब्दी में हुए थे। उनके योग सूत्रों में तंत्र योग विद्या की पद्धति का केवल उल्लेख मात्र हमें मिलता है, लेकिन इसके काफी बाद लगभग सन 600 से 700 ईस्वी के मध्य तंत्र शास्त्र नामक एक पृथक अध्यात्म विद्या संप्रदाय का विकास हुआ। तंत्र शब्द का अर्थ है अनुशासन के नियम। तंत्र साहित्य विपुल है। तंत्रों के नाम से कुल चौंसठ ग्रंथ हैं जो उसी एक विषय का विवेचन करते हैं। इस साधन प्रणाली के प्रणेता का नाम हमें मालूम नहीं है। ध्यानपूर्वक तथा सूक्ष्म आलोचनात्मक दृष्टि से तंत्र साहित्य का अध्ययन करने पर इस बात पर विश्वास हो जाता है कि इस रहस्यमय व्यावहारिक दर्शन प्रणाली का प्रचलन वैदिक युग में भी था तथा यह सदियों से अविच्छिन्न रूप से हस्तांतरित होती आई है। कुछ तंत्र बौद्ध धर्म की अवनति और पतन के बाद के वैदिक पुनरुत्थान काल के हैं। परवर्ती काल के अनेक तंत्रों में वैदिक और औपनिषदिक धर्मों की पुनर्प्रतिष्ठा के प्रयत्नों के स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं। इन धर्मों का प्रचलन बौद्ध धर्म के उत्थान के कारण, जो भारतवर्ष के एक कोने से दूसरे कोने तक फैल गया था, बंद हो गया था। हम तंत्र दर्शन की अन्य दर्शनों से तुलना करें। जिस चरम सत्य को वेदांती ब्रह्म तथा सांख्यवादी पुरुष कहते हैं, उसे तांत्रिक लोग शिव कहते हैं। वेदांतानुसार माया ब्रह्मा की वह शक्ति है जिसकी सहायता से ब्रह्म जगत की सृष्टि करता है या करता सा दिखाई देता है। सांख्य दर्शन में उसे प्रकृति कहा जाता है और तंत्रों में उसे शक्ति कहते हैं। तांत्रिकों का लक्ष्य चरम सत्य अर्थात शिव और शक्ति का मिलन अथवा अद्वैत सत्य की अनुभूति करना है। तांत्रिकों का विश्वास है कि शक्ति के द्वारा वे शिव का साक्षात्कार कर सकते हैं। अतः वे वेदांतियों की तरह जगत सर्जक शक्ति का बाध करने का प्रयत्न नहीं करते, बल्कि उसकी उपासना कर उसकी सहायता से शिव अर्थात चरम चैतन्यावस्था को प्राप्त करने का प्रयत्न करते हैं। शक्ति देवी जगन्माता कहलाती है। तंत्रों के उपदेश पुरातन हिंदू धर्म में समा गए हैं तथा उनका प्रचलन भारत के उत्तर पूर्व प्रदेशों में विशेष रूप से है। तंत्रशास्त्र एक अंतरंग योग विद्या है, अतः इसके साथ सर्वदा रहस्य और गोपनीयता का भाव जुड़ा रहा है और भारत में भी उसके विषय में सदा गलतफहमियां विद्यमान रही हैं।
यदि कोई बात गुप्त हो तो लोग उसके विषय में सकारात्मक के बदले कुछ नकारात्मक कल्पना करते हैं। मानव की यह दुर्बलता है। सामान्य जनता को तंत्र शास्त्रों की विषय वस्तु के बारे में, जो एक प्रकार की सांकेतिक भाषा में लिखे गए हैं, कभी भी अधिक जानकारी नहीं थी। जिस प्रकार भारत वेदों के उद्धार के लिए मैक्समूलर का सदा आभारी रहेगा, उसी प्रकार तंत्रों की तालपत्रांकित कीट भक्षित पुरानी पांडुलिपियों के उद्धार के असाधारण कार्य के लिए एक समय कलकत्ता के मुख्य न्यायाधीश सर जॉन वुडरोफ का नाम भारत में सदा आदरपूर्वक स्मरण किया जाएगा। उन्होंने सभी उपलब्ध पांडुलिपियों को एकत्र किया, उनके गूढ़ अर्थ समझने के लिए अनेक हिंदू पंडितों को लगाया और उसके बाद उनका अंग्रेजी में अनुवाद, संपादन और मुद्रण करवाया। वे तंत्र शास्त्र द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों को अत्यंत सम्मान प्रदान करते थे और यह कार्य उसके प्रति उनकी भक्ति का ही परिणाम था। सर जॉन वुडरोफ ने आर्थर एवलॉन के छद्मनाम से तंत्रशास्त्र के विषय में कई प्रसिद्ध पुस्तकों का प्रणयन किया। जैसा कि मैं कह चुका हूं कि तंत्र सहित हिंदू धर्म तथा योगशास्त्र की सभी शाखाओं द्वारा जो मौलिक और अपरिहार्य तत्व स्वीकार किया गया है, वह यह है कि मानव स्वरूपतः दिव्य है तथा धर्म और योग का लक्ष्य उन उपायों और साधनों का निर्देश देना है जिनके सम्यक अनुष्ठान से अव्यक्त पूर्णता को पूरी तरह अभिव्यक्त किया जा सके। इसके फलस्वरूप हिंदू ऋषियों ने अनेक साधन पद्धतियों का आविष्कार किया और उपदेश दिया, जो सभी योग नाम से अभिहित होती हैं। अपने निरीक्षण और प्रयोगों के आधार पर तंत्रशास्त्र के प्रणेता ऋषि इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि पूर्णत्व की संभावना एक अत्यंत सूक्ष्म आध्यात्मिक बीज के रूप में मानव में विद्यमान रहती है। ये पुरातन मनीषी सुंदर उपमाओं, रूपकों और गहरे सांकेतिक प्रतीकों की सहायता से चिंतन करते तथा विचारों को अभिव्यक्त करते थे। प्रसुप्त सर्प के रूपक के माध्यम से उन्होंने अव्यक्त पूर्णता को वर्णित किया और उसे कुंडलिनी का नाम दिया। इसका शाब्दिक अर्थ है कुंडलाकारा सर्प। जब सर्प निष्क्रिय रहता है अथवा दीर्घकाल तक विश्राम करता है, तब वह कुंडली मारकर एक गठरी सा होकर पड़ा रहता है। वह प्राणहीन दिखाई देता है। लेकिन क्या हम मान लें कि शक्तिशाली सर्प मरा पड़ा है? नहीं, वह पुनः उठ जाएगा। वह उसकी पूर्ण अभिव्यक्त स्थिति होगी। पहले वाली स्थिति प्रसुप्त, अनभिव्यक्त, निष्क्रिय स्थिति है। तात्पर्य यह कि यह कुंडलिनी शक्ति, जिसका कुछ लोगों ने अंग्रेजी में सर्पेंट पावर यानी सर्पशक्ति अनुवाद किया गया है, एक रूपक मात्र है। आधुनिक भाषा में अनभिव्यक्त शक्ति के रूप में अनुवाद पूर्ण युक्तियुक्त होगा। इस दर्शन शास्त्र की प्रतिष्ठा के समय मानव समाज ने युक्तियुक्त वैज्ञानिक रूप में सत्यों को व्यक्त करने की क्षमता अर्जित नहीं की थी। अनभिव्यक्त नामक आधुनिक शब्द में निहित भाव को प्रतीकात्मक रूप से व्यक्त किया गया था।
मेरे मतानुसार आधुनिक शब्द अनभिव्यक्त में निहित भाव को व्यक्त करने के लिए कुंडलाकार प्रसुप्त सर्प से अधिक सुंदर और कवित्वपूर्ण उपमा और नहीं हो सकती। परंतु इस भाव को अभिव्यक्त करने हेतु अनुवाद में सर्पेंट पावर या सर्प शक्ति शब्दों के प्रयोग से उसके विषय में अनेक हास्यास्पद गलतफहमियां उत्पन्न हो गई हैं। बहुत से लोगों को इसके सिद्धांत के संबंध में एकदम गलत जानकारी है। वे समझते हैं कि यह एक खतरनाक साधना है। ऐसा लगता है कि कुछ लोग तो कुंडलिनी को परियों की कहानी का सोया हुआ राक्षस समझते हैं। मैं यह बात एकदम स्पष्ट करना चाहूंगा कि अपनी अंतर्निहित पूर्णता को जागृत करने में कोई खतरा नहीं है। वस्तुतः यह खेद की बात है कि हम लोग ऐसा करना नहीं जानते। हम दिव्य हैं, लेकिन अनादिकाल से अपने देवत्व को सुप्त रखने के कारण हम पृथ्वी के कीट सदृश हो गए हैं। इस दर्शन तथा योग प्रणाली के अनुसार मेरुदंड के मूल में एक स्थान में कुंडलिनी अथवा यह अव्यक्त शक्ति निष्क्रिय पड़ी रहती है। सिद्धांत यह है कि हम जिन सभी ऊर्जाओं को जीवन में संचित अथवा अभिव्यक्त करते हैं, वे मेरुदंड में स्थित तीन नाड़ियों के माध्यम से प्रवाहित होती हैं। मेरुदंड के बीच में मूलाधार से लेकर मस्तिष्क में अवस्थित केंद्र तक इन तीनों में से सबसे सूक्ष्म और महत्वपूर्ण सुषुम्ना नाड़ी स्थित है। इस मध्य स्थित नाड़ी को अंग्रेजी आठ आठ के आकार में वेष्टित किए अन्य दो नाड़ियां हैं। इस आठ आठ अंकाकार के बाईं ओर तथा दोनों नाड़ियों के काट के ऊपर की दाहिनी ओर इड़ा है और इसी प्रकार से विपरीत अर्ध भाग में पिंगला। ये तीनों नाड़ियां एक दूसरे से तीन स्थानों पर मिलती हैं, मेरुदंड के मूल में, गर्दन में तथा भ्रूमध्य में। मेरुदंड के मूल में ईड़ा, पिंगला और तीसरी नाड़ी सुषुम्ना के भीतर की नलियां एक दूसरे से संयुक्त रहती हैं, लेकिन शेष दो मिलन बिंदुओं पर वे एक दूसरे को बाहर बाहर काटती भर हैं, भीतर से परस्पर मार्ग प्रदान नहीं करती। सामान्य व्यक्ति में सुषुम्ना के भीतर का मार्ग पूर्णतः अवरुद्ध रहता है। ऊर्जा आठ, अंग्रेजी आठ के आकार में केवल इड़ा और पिंगला के माध्यम से प्रवाहित होती रहती है। सुषुम्ना का ऊर्ध्वगामी मार्ग जिस पदार्थ से बंद रहता है वह है कुंडलिनी की सुप्तावस्था। वस्तुतः उसे वस्तु नहीं कहना चाहिए, वह अतिसूक्ष्म अव्यक्त ऊर्जा होती है। मूलाधार में ईड़ा और पिंगला की तुलना यू आकार की एक नाली से की जा सकती है, जिसके मध्य में तीसरी नाड़ी आकार मिलती है। कल्पना करो कि नीचे जमे किसी पदार्थ ने बीच वाली नाली को बंद कर दिया है और केवल यू आकार वाली नाली ही खुली है। जहां तक नाली के खुले और बंद होने का प्रश्न है, सामान्य व्यक्ति की यह स्थिति है। सुषुम्ना को बंद करने वाला तल में जमा पदार्थ हमारी अविकसित आध्यात्मिकता है। योगीगण प्राणायाम और ध्यान की विभिन्न प्रक्रियाओं द्वारा इस मध्यम मार्ग को खोलने का प्रयत्न करते हैं। पिछले प्रवचन में हमने सुषुम्ना को खोलने के लिए विशेष प्राणायाम द्वितीय प्रणाली का वर्णन किया था।
कुंडलिनी जागरण के लिए उस विधि का विधान किया जाता है। कुंडलिनी के जागृत होते ही एक प्रकार की अग्नि प्रज्वलित होती है, जो सुषुम्ना के मूल में अत्यंत सूक्ष्म आध्यात्मिक अर्थों में उष्णता और प्रकाश पैदा करती है। कुंडलिनी के जागृत होने पर योगी मेरुदंड के निम्न भाग में सचमुच अपूर्व सुखद उष्णता एवं प्रकाश का अनुभव करते हैं। इसके बाद जागृत कुंडलिनी को अत्यंत प्रतीकात्मक ध्यान की सहायता से ऊपर ले जाया जाता है, जिसके फलस्वरूप मानव में उच्च से उच्चतर आध्यात्मिक सदरों का विकास होता है। मानव के उच्चतर सगुणों के विकास की प्रक्रिया का प्रस्फुटित हो रहे पद्मों के अत्यंत सुंदर रूपकों की सहायता से बड़े कवित्वमय रूप में वर्णन किया गया है। खिलने के बाद पद्म अपने नाल पर काफी देर तक यथावत बना रहता है, लेकिन प्रति सायंकाल सूर्यास्त के बाद वह संकुचित हो मुरझा जाता है। अगले दिन सूर्योदय के साथ वह पुनः सीधा होकर शनैः शनैः पूर्ण प्रस्फुटित हो अपना सौंदर्य बिखेरता है। इस सुंदर अर्थपूर्ण प्राकृतिक प्रक्रिया का आर्षियों ने अध्ययन किया और उसे मानव व्यक्तित्व में ज्ञानालोक के उदय से आध्यात्मिक सगुणों के विकास के अपूर्व प्रतीक के रूप में ग्रहण किया। जैसे जैसे कुंडलिनी का प्रकाश सुषुम्ना के माध्यम से ऊपर बढ़ता जाता है, वैसे वैसे विभिन्न केंद्रों अथवा चक्रों को छूता तथा प्रकाशित करता जाता है, जिन्हें पद्मों के प्रतीकों के रूप में बताया गया है। कुंडलिनी के प्रकाश के पहुंचने के पूर्व तक ये पद्म मानो झुके, मुरझाए, शिथिल और म्लान पड़े रहते हैं, लेकिन कुंडलिनी की ज्योति का स्पर्श पाते ही वे पद्म सीधे खड़े होकर पूर्ण विकास और सौंदर्य प्राप्त करते हैं। इस प्रकार कुंडलिनी की ज्योति उच्च से उच्चतर स्तर पर आरोहण करते हुए मानव के विकास के विभिन्न स्तरों को तब तक प्रस्फुटित करती जाती है जब तक वह चेतनावस्था के सभी स्तरों को पार कर अतिचेतनावस्था अथवा अतीन्द्रिय स्तर तक नहीं पहुंच जाती। इस अवस्था को मस्तिष्क केंद्र में स्थित सहस्रदल पद्म के प्रतीक द्वारा दर्शाया गया है। इसकी कल्पना अनंत सच्चिदानंद के ज्योति समुद्र के रूप में की गई है। कुंडलिनी की छोटी सी ज्योति सारे रास्ते से ऊपर चढ़ती हुई सहस्रदल पद्म की अनंत ज्योति में विलीन हो जाती है। तब उच्चतम समाधि अवस्था की प्राप्ति होती है। कृपया मुझे कुछ क्षणों के लिए विषयांतर करने दें। जैसा कि आप में से कई लोग जानते हैं, श्री रामकृष्ण ने कुछ समय तक ध्यान की इस पद्धति का अभ्यास किया था। आप जानते हैं, उन्होंने सभी प्रकार की साधनाएं की थीं तथा सभी धर्मों के माध्यम से सत्य का साक्षात्कार किया था, जिससे यह सिद्ध किया जा सके कि वे सब आध्यात्मिक सिद्ध लाभ के उपयुक्त मार्ग हैं। वे प्रायः अपनी अनुभूतियों का वर्णन अपने शिष्यों से किया करते थे। इस साधना पद्धति का वर्णन करते हुए उन्होंने बताया था कि किस प्रकार कुंडलिनी आरोहण करती है। वे कहते थे कि कभी आरोहण पक्षी के एक केंद्र से दूसरे केंद्र तक फुदकने जैसा होता है, कभी वह मछली के जल में विचरण के समान होता है, तो कभी बंदर का वृक्ष की एक डाल से दूसरी डाल पर कूदने की तरह।
सभी प्रकार की साधना पद्धतियों का अभ्यास कर श्री रामकृष्ण ने उनके मूल तत्वों को प्रकट किया और उनकी त्रुटियों को दूर कर दिया। तंत्रशास्त्र उसके आचार्यों और साधकों की दुर्बलताओं के कारण बदनाम हो गया था। श्री रामकृष्ण ने इस ध्यान साधन पद्धति का सफलतापूर्वक समर्थन किया और उसे आध्यात्मिक साधना के एक शुद्ध और श्रेष्ठ उपाय के रूप में प्रतिष्ठित किया। स्वयं इन साधना पद्धतियों का अनुष्ठान कर उन्होंने यह सिद्ध किया कि इन ध्यान पद्धतियों का अवलंबन कर उच्चतम आध्यात्मिक लक्ष्य पाया जा सकता है। अब मैं आपको अंतर्निहित अव्यक्त पूर्णता को व्यक्त करने के लिए कुछ साधनाएं बताऊंगा। ध्यान की चतुर्थ पद्धति। अपने प्रतिदिन के आसन पर पूर्व निर्दिष्ट सही तरीके से बैठो। इसके बाद पूर्व वर्णित प्राणायाम की द्वितीय प्रक्रिया को धीरे धीरे सरलतापूर्वक करो। इसके साथ साथ मूलाधार से मस्तिष्क केंद्र तक एक ज्योतिर्मय नाड़ी की कल्पना करो। ऐसी भावना करो कि प्राणायाम तथा तुम्हारे चिंतन की शक्ति से इस नाड़ी के नीचे का मार्ग साफ हो गया है तथा आध्यात्मिक ऊर्जा का सतत प्रवाह ईड़ा और पिंगला के मिलन से निर्मित यू आकार वाली नाली से इसमें प्रवाहित हो रहा है। इस प्रवाह के अंदर प्रवेश के कारण कुंडलिनी जागृत हो गई है तथा उसने मोमबत्ती की ज्योति के समान एक छोटी सफेद, घनी किंतु कोमल और सुखप्रद ज्योति का रूप धारण कर लिया है। यह ज्योति सुषुम्ना नाड़ी के माध्यम से धीरे धीरे ऊपर चढ़ रही है। यह ज्योति अब सुषुम्ना के भीतर निम्नतर प्रदेश से थोड़ा ऊपर प्रतीकात्मक पद्म के रूप में स्थित प्रथम केंद्र को स्पर्श और प्रकाशित करती है। यह केंद्र मूलाधार कहलाता है। ज्योति का स्पर्श होते ही कमल की झुकी हुई कली खड़ी होकर उज्ज्वल रक्तवर्ण के चार पंखुड़ियों वाले सुंदर कमल के रूप में प्रस्फुटित हो उठती है। इसके भीतर इसी रंग का एक वृत्त होता है। अब सोचो कि कुंडलिनी की ज्योति धीरे धीरे और ऊपर चढ़ रही है और सुषुम्ना में स्थित जननेंद्रिय के स्तर पर स्थित दूसरे केंद्र तक पहुंच गई है। यह केंद्र स्वाधिष्ठान कहलाता है। ज्योति इस केंद्र की मुरझाई और झुकी हुई कली को स्पर्श और प्रकाशित करती है। कली एक वृत्तयुक्त छह पंखुड़ी वाले सिंदूरी रंग के पद्म के रूप में खिल उठती है। अब इस पद्म को छोड़कर कुंडलिनी की ज्योति के साथ ऊपर चलो। वह अब नाभिस्तर पर स्थित अगले केंद्र में पहुंचती है। मणिपुर नामक इस केंद्र में दस पंखुड़ियों वाला अरुण वर्ण पद्म और उसी रंग का वृत्त है। कुंडलिनी की ज्योति मुरझाई कली को अपनी नाल पर सीधा खिलाकर स्वस्थ, सुंदर और प्रकाशमय बना देती है। कुंडलिनी की ज्योति और ऊपर बढ़ती हुई हृदय के स्तर तक पहुंचती है। यहां वह अगली कमल कली को स्पर्श और प्रकाशित कर उसे स्वस्थ, प्रस्फुटित और सुंदर बना देती है। प्रस्फुटित द्वादशदल अनाहत पद्म उज्ज्वल नील वर्ण है तथा उसके खिलने पर योगी के व्यक्तित्व में अद्भुत आध्यात्मिक सगुणों का विकास होता है। ध्यान के विषय में उद्धव को उपदेश देते हुए श्रीमद् भागवत एकादश स्कंध श्री कृष्ण कहते हैं कि इष्ट का अष्टदल हृदय कमल पर बैठे ध्यान करना चाहिए।
यह स्वामी ज्ञानेश्वरानन्द द्वारा कथित द्वादशदल अनाहत चक्र नहीं है, बल्कि आनंदकंद नामक पद्म है। देखिए महानिर्वाण तंत्र पांच पांच एक पाइंट। रक्तवर्ण अष्टदल आनंद कंद पद्म द्वादशदल अनाहत के नीचे स्थित है। महानिर्वाण तंत्र के अनुसार यहाँ इष्ट की मानसिक पूजा और ध्यान करना चाहिए। संभवतः श्री कृष्ण का अर्थ इसी आनंद कंद से था। ऐसा कहा जाता है कि आठ पंखुड़ियां अष्ट सिद्धियों की प्रतीक हैं। Sir John Woodroffe, Arthur Avalon ने अपनी पुस्तकों द सरपेंट पावर में चक्रों के अधिकृत वर्णन का अनुवाद किया है। स्वामी के इस अध्याय में कथन से भिन्न वुड्रॉफ का कहना है कि मणिपुर का रंग मेघवर्ण है, अनाहत बंधुक पुष्प के रंग का अर्थात अरुण वर्ण है और विशुद्ध चक्र बैंगनी रंग का है। चक्रों का विस्तृत विवरण कुछ भिन्न है। अतः स्वामी का विवरण सर जॉन वुड्रोफ के तंत्रों के अनुवाद से थोड़ा भिन्न है। संपादक ज्योति और ऊपर बढ़ती है। वह गर्दन के स्तर पर स्थित विशुद्ध चक्र तक पहुंचती है। यहां भी झुकी हुई कमल की कली को कुंडलिनी की ज्योति छूती और प्रकाशित करती है, जो धीरे धीरे अपनी नाल पर सीधी होकर पूरी तरह खिल जाती है। पूर्ण प्रस्फुटित पद्म की सुंदर सोलह पंखुड़ियां और वृत्त हल्के भूरे रंग के हैं। चेतना के इस स्तर के उद्घाटित होने पर योगी के व्यक्तित्व में अद्भुत आध्यात्मिक सगुणों का प्राकट्य होता है। इस आध्यात्मिक चक्र के जागृत होने से समग्र देह मन आनंद से पूर्ण और ओतप्रोत हो जाते हैं। ज्योति और आगे बढ़ती है और भ्रूमध्य के स्तर पर पहुंचती है। कुंडलिनी की दिव्य ज्योति के स्पर्श से आज्ञा चक्र जाग उठता है। मुरझाई कली उठ खड़ी होती है और अद्भुत प्रकाश बिखेरती हुई खिल उठती है। इस केंद्र में इस सुंदर द्विदल पद्म का श्वेत रंग स्पष्ट रूप से दिखाई देता है और इससे प्रसारित हो रहा उज्ज्वल प्रकाश सिर के चारों ओर सुंदर आभा के प्रभामंडल का रूप ग्रहण करता है। चेतना के इस स्तर के उद्घाटित होने पर योगी को ब्रह्मांड के गूढ़ रहस्यों का ज्ञान तथा दिव्य ज्ञान के फलस्वरूप परमानंद की प्राप्ति होती है। वह सत्य के सम्मुखीन हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं बचता जिसका उसे ज्ञान न हो। उसकी समग्र सत्ता ज्ञानालोक से उद्भासित हो उठती है। वह मानो पूर्ण ज्ञान का रक्त मांस युक्त देहधारी दिव्य अभिव्यक्त रूप बन जाता है। ज्ञान स्वरूप परमात्मा के साथ एकत्व की अनुभूति उसे अद्भुत आनंद प्रदान करती है। लेकिन फिर भी थोड़ा अंतर बना रहता है। दृष्टा दृश्य का भाव फिर भी बना रहता है। योगी सत्य को जानता है, तथापि उससे पृथक रहता है। सत्य उसकी अनुभूति का विषय है और वह उसका ध्याता है। अब कुंडलिनी की ज्योति सुषुम्ना को त्याग कर और ऊपर की ओर बढ़ती है। मस्तिष्क के केंद्र में पूर्ण सच्चिदानंद घन की अतीन्द्रिय अवस्था के प्रतीक सहस्रदल पद्म अथवा सहस्त्रार का स्थान है।
अतीन्द्रिय अवस्था की कल्पना उज्ज्वल, प्रखर, किंतु शीतल, शांतिदायक और सुखकर ज्योति सागर के रूप में करो। सुषुम्ना नाड़ी को छोड़ते ही कुंडलिनी की क्षुद्र ज्योति इस प्रकाश सागर में प्रविष्ट हो जाती है। जिस प्रकार अनंत सागर के जल में गिरने से जल की एक छोटी सी बूंद सागर के साथ अभिन्न और एकाकार हो जाती है, उसी प्रकार कुंडलिनी की सीमित ज्योतिपूर्ण सच्चिदानंद की अनंत ज्योति के साथ एक हो जाती है। ध्यान में इस अवस्था पर पहुंचने पर सोचो कि तुम्हारे क्षुद्र अहम, तुम्हारे सीमित अहंकार, तुम्हारे सीमित व्यक्तित्व ने सभी सीमाओं का अतिक्रमण कर लिया है। तुम देह मन शत्रु मित्र रहित हो, तुम अनंत सत्ता स्वरूप हो, तुम जन्म, रोग, मृत्यु, सुख, दुहक, पीड़ा रहित हो, तुम द्वंद्वातीत हो, तुम अनंत सच्चिदानंद स्वरूप हो। निम्नोक्त संकल्प करो, मैं न देह हूं न मन, मैं वही अनंत सर्वव्यापी सत्ता हूं। मेरा न कोई मित्र है न शत्रु, न सुख है न दुख। मैं वही पूर्ण, अपरिवर्तनशील, अमर, अनादि अनंत सत्ता मात्र हूं। मैं द्वंद्वातीत हूं, मैं अस्पर्श हूं, मेरे अतिरिक्त अन्य किसी की सत्ता नहीं है। मैं पूर्ण हूं, सब में हूं, सब हूं, मैं वही हूं, मैं वही हूं। इसी भाव में जितनी देर रह सको रहो। इसके बाद अंतिम ध्यान करो, जिसका वर्णन अगले प्रवचन में किया जाएगा। इस बीच मैं विभिन्न चक्रों का तात्पर्य बताना चाहता हूं। जैसा मैंने पहले कहा है, जिन पद्मों की हम चर्चा करते रहे हैं वे प्रतीक मात्र हैं। क्षण भर के लिए भी यह मत सोचना कि मैं सच्चे पद्मों की बात कर रहा हूं। ये प्रतीकात्मक पद्म जीव की अनंत पूर्णता की यात्रा में उपस्थित होने वाली अवस्थाओं के प्रतीक हैं। अतः ये चक्र या पद्म केंद्र चेतना के विभिन्न स्तर हैं। प्रथम मूलाधार का शाब्दिक अर्थ है मूल आधार, जहां प्रतीकात्मक रूप से हमारे पूर्व संस्कार संचित रहते हैं। इस स्थान में हमारे सभी पूर्व जन्मों के कर्म अव्यक्त रूप में विद्यमान रहते हैं। यदि कोई इस केंद्र पर पूर्ण आधिपत्य स्थापित कर ले तो अपने पूर्व जन्मों के बारे में सारी जानकारी प्राप्त करने में समर्थ हो जाएगा। द्वितीय केंद्र स्वाधिष्ठान अर्थात जीव का निवास स्थान है तथा यह हमारी समस्त पाशविक शक्तियों का उत्स स्वरूप है। इस केंद्र पर पूर्ण आधिपत्य स्थापित करने पर इन शक्तियों को आध्यात्मिक दिशा प्रदान कर उनका श्रेष्ठतम सदुपयोग किया जा सकता है। तीसरा केंद्र मणिपुर है, जिसका शाब्दिक अर्थ है रत्न मणियों की नगरी। यह केंद्र सभी सांसारिक सुख, सत्ता, नाम, यश, स्वास्थ्य, शारीरिक सौंदर्य और समृद्धि, वस्तुतः इस संसार में प्राप्य सभी वस्तुओं की पराकाष्ठा तथा उनके आध्यात्मिक मूल्य के ज्ञान का स्थान है। व्यक्ति को यह दृढ़ निश्चय हो जाना चाहिए कि सांसारिक वस्तुएं जीव को स्थायी संतोष प्रदान नहीं कर सकती। इनका निरीक्षण कर इन्हें मिट्टी के लौंदों की तरह तुच्छ जानकर ऊपर उठना चाहिए। प्रत्येक साधक को यह बात सावधानीपूर्वक ध्यान में रखना चाहिए कि जब तक वह मणिपुर को पार नहीं कर लेता, तब तक एक स्वाभाविक निम्नगामी खिंचाव कुंडलिनी की ज्योति को नीचे दबाए रखने का प्रयत्न करता है।
अतः इस केंद्र तक योगी को कठिनाई महसूस होती है। इस केंद्र से ऊपर उठने तक वह सुरक्षित नहीं होता। किसी अत्यंत मोहक प्रतीत होने वाली असाधारण वस्तु अथवा घटना के प्रति आकृष्ट और आसक्त होने की सदा संभावना बनी रहती है, जो उसे गहरे अंधकार में धकेल सकती है। अतः योगी को मणिपुर से ऊपर उठने तक विवेक की मशाल प्रज्वलित रखनी चाहिए, लेकिन आध्यात्मिक प्रवाह के अगले चक्र, अनाहत तक पहुंचते ही एक सहायक स्वाभाविक ऊर्ध्वगामी प्रवाह मिलता है। इस अवस्था में योगी अपेक्षाकृत सुरक्षित होता है। अनाहत का अर्थ है अकारण अथवा अक्षुब्ध। विकास के इस स्तर को प्राप्त करते ही व्यक्ति अत्यंत आध्यात्मिक हो जाता है। वह सभी प्राणियों के प्रति प्रेम, मैत्री, सहायता, क्षांति, शांति और सौहार्द का संदेशवाहक बन जाता है। उसका प्रेम और भलमनसाहत प्रतिदान अथवा विनिमय जैसी बाह्य शर्तों पर निर्भर नहीं होता है। प्रेम स्वरूप होने के कारण वह स्वभाव से ही भला होता है। सूर्य अंधकार नहीं फैला सकता और प्रकाशित वस्तुओं से कोई प्रतिदान नहीं चाहता। अतः इस अवस्था का प्राकट्य अनाहत अर्थात अकारण और अक्षुब्ध कहा गया है। सभी भौतिक वस्तुओं की अभिव्यक्ति के लिए कोई प्रेरक, उद्दीपक होता है जो वस्तु को व्यक्त करता है। लेकिन इस व्यक्ति से प्रेम, उदारता और मैत्री अकारण निरंतर प्रवाहित होते रहते हैं। वह प्रेम और दया का घनीभूत विग्रह होता है और जहां कहीं वह होता है, अनायास ही उनको वितरित करता है। उसका व्यक्तित्व आकर्षक और मोहक होता है। इस हृदय पद्म के प्रस्फुटन से व्यक्ति सभी के प्रति सर्वत्र भगवत प्रेम, मानव प्रेम तथा आत्म प्रेम तीनों एक साथ अभिव्यक्त करने लगता है। विशुद्ध अर्थात अत्यंत पवित्र। इससे योगी के व्यक्तित्व में विशुद्ध प्रेम, विशुद्ध दयालुता और विशुद्ध सत्य अभिव्यक्त होने लगते हैं। वह उच्चतम कोटि का कलाकार बन जाता है। उससे सौंदर्य और अच्छाई उद्भुत होने लगते हैं। संक्षेप में वह अपने आसपास के संसार का आनंद और सौंदर्य बन जाता है। आज्ञा का अर्थ है सर्वज्ञ। इस अवस्था में योगी पूर्ण ज्ञानी हो जाता है। इस जगत अथवा अन्यत्र का भूत, वर्तमान एवं भविष्य का सारा ज्ञान उसे प्राप्त होता है। उसके ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती। वह असीम हो जाता है। ज्ञान ही तृप्ति है, ज्ञान ही मुक्ति है, ज्ञान ही आनंद है। अतः योगी पूर्ण तृप्ति, मुक्ति और आनंद का इस अवस्था में अनुभव करता है। लेकिन अभी भी अतिक्रमण के लिए थोड़ी सी अपूर्णता बची रहती है। एक कांच की अलमारी में बंद वस्तुओं की जानकारी की तरह योगी सब कुछ जानता है। तुम सब कुछ देख सकते हो, पर छू नहीं सकते।
चेतना के इस स्तर पर तुम सब कुछ जानते हो, लेकिन तुम अभी भी वह हो नहीं। सहस्रार नामक अंतिम अवस्था में आत्मा और अनात्मा का जरा सा अंतर भी नष्ट हो जाता है। जल की क्षुद्र बूंद सागर में विलीन होकर उसके साथ अभिन्न और एकाकार हो जाती है। यह अवस्था निर्विकल्प समाधि कहलाती है, जिसका वाणी वर्णन नहीं कर सकती। यह अनुभूति कभी उच्छिष्ट नहीं होती। इस अवस्था का वर्णन श्री रामकृष्ण ने अत्यंत सुंदर और कवित्वमय रूपक द्वारा किया है। नमक का एक छोटा सा पुतला एक बार सागर की गहराई नापना चाहता था। वह सागर के किनारे गया, उसमें पैर रखा और सागर के जल में घुलने के कारण उसके साथ अभिन्न और एकाकार हो गया। कुछ बता सकने के लिए वह पुनः नहीं लौट सका। तुम्हारा क्षुद्र, मरणशील, सीमित व्यक्तित्व विस्तारित होकर असीम हो जाता है, पूर्णता को अभिव्यक्त करता है और अनंत के साथ एकाकार हो जाता है। तुम देश, काल और कार्यकारण के परे चले जाते हो। तुम अपने दिव्य स्वभाव, पुरातन महिमा और परमानंद को प्रकट करते हो। कुंडलिनी के पूर्ण जागरण का यही अर्थ है। इस अवस्था में तुम्हें जिस अवर्णनीय पूर्ण सच्चिदानंद की चरम अनुभूति होती है, वह मूलतः तुम्हारे स्वरूप में ही विद्यमान है। वह धीरे धीरे विभिन्न अवस्थाओं से अभिव्यक्त होते हुए अंत में सहस्त्रार में पूर्ण रूप से प्रतिफलित होता है। साधक को निर्भय, निर्द्वंद्व और निसंकोच हो प्रसन्नतापूर्वक इस ध्यान का प्रतिदिन कम से कम दो बार अभ्यास करना चाहिए। अन्य कार्यों के समय भी उसे आध्यात्मिक विचारों का एक प्रबल अंतर्प्रवाह बनाए रखना चाहिए। इस प्रकार दो वर्षों के अभ्यास से व्यक्ति के समग्र व्यक्तित्व में अद्भुत परिवर्तन हो जाता है। इसके बाद धीरे धीरे वह ऊपर के तीन पद्मों में से किसी एक को अपनी रुचि के अनुसार चुन सकता है। वह अनाहत, विशुद्ध और आज्ञा के माध्यम से अपने को अधिकांशतः अभिव्यक्त कर सकता है। वह ऐसी प्रज्ञा अर्जित कर सकता है कि अपनी इच्छानुसार इन तीनों में से किसी भी चक्र का उद्घाटन कर अपने आचरण या अभिव्यक्ति में ज्ञान, सौंदर्य अथवा प्रेम को विशेष रूप से प्रकट कर सकता है। कभी योगी अपने किन्हीं कार्यों में ज्ञान शक्ति को अभिव्यक्त करना चाहे तो यदि वह अपनी चेतना को आज्ञा चक्र के स्तर पर टिकाए रखे तो उसके सभी कार्यों में ज्ञान शक्ति का प्राकट्य दिखाई देगा। वह सारे जगत को अपनी अद्भुत बुद्धिमत्ता के प्रभाव से अचंभित और नियंत्रित करेगा। विशुद्ध चक्र का नियंत्रण करने पर उसके क्रियाकलाप उत्कृष्ट कलात्मक सौंदर्य के सर्जक होंगे। वह जो कुछ करेगा उसमें सर्वोत्कृष्ट कला की अभिव्यक्ति होगी। अनाहत चक्र के स्तर पर चेतना को स्थापित करने पर वह अपने चारों ओर विशुद्ध प्रेम के आकर्षण का विस्तार करेगा। प्रारंभ में तीन निम्न केंद्रों पर अधिक समय तक ध्यान मत करो, बल्कि बिना रुके धीरे से होकर गुजर जाओ।
दो वर्ष की साधना के बाद साधन प्रक्रिया के प्रत्येक सोपान को करना आवश्यक नहीं होता और ऊपरी तीन केंद्रों में से किसी एक में ध्यान स्थिर करके धीरे धीरे सहस्रार तक जाया जा सकता है। लेकिन प्रारंभिक साधक को सारी प्रक्रिया का आरंभ से अंत तक प्रतिदिन दो बार नियमित रूप से कम से कम दो वर्ष पर्यंत अभ्यास करना चाहिए। और याद रखो, कुंडलिनी जागरण खतरनाक नहीं है। वस्तुतः उसके नहीं जागने तक मानव पशु पक्षी के समान ही है। पशु भी खाते, पीते, सोते और प्रजनन करते हैं। यदि ये ही जीवन के प्रतीक और लक्षण हों तो मानव और पशु में अंतर ही क्या है? इस अव्यक्त शक्ति के जागरण की मात्रा ही मानव और पशु के बीच अंतर प्रदर्शित करती है। जिस मात्रा और अनुपात में मानव की कुंडलिनी जागृत हुई हो, उसी मात्रा में वह अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ है। इस अंतर्निहित क्षमता का जितना अधिक विकास किया जाएगा, उतना ही मानव दूसरों से अधिक बुद्धिमान, पवित्र और बलवान होगा। अतः एक क्षण के लिए भी अपने मन में यह भ्रांति पोषित न करना कि कुंडलिनी अथवा अंतर्निहित आध्यात्मिक शक्तियों का जागरण खतरनाक है। आध्यात्मिक विकास की उच्चतर अवस्थाओं में होने वाली सभी अनुभूतियां तुम्हारे भीतर निहित हैं। इन अवस्थाओं की उपलब्धि अभ्यास, सतत अभ्यास द्वारा होती है। सफलता का रहस्य केवल अभ्यास है। इन सोपानों और अवस्थाओं की अनुभूति न होने तक इनके सत्य को सिद्ध करने के लिए कोई प्रमाण नहीं है। मार्ग में प्रचुर सौंदर्य और अबाध आनंद है। अतः बिना संकोच के साधना आरंभ करो। यदि हम उच्चतम अवस्था की प्राप्ति न कर सकें तो यह हमारा दुर्भाग्य होगा, क्योंकि इस पूर्ण सिद्धावस्था की उपलब्धि केवल मनुष्य योनि में ही संभव है। उपर्युक्त किसी भी विषय को रहस्यमय मत बनाओ। इस दर्शन को धुंधला मत करो। यदि मन में कुछ संशय रहे तो भी झिझको मत और साधना जारी रखो। साधना करते करते सब संशय दूर हो जाएंगे। साधना ही एकमात्र उपाय है जो अंततोगत्वा सत्य को प्रमाणित करेगी। सबके प्रति सद्भाव। भारतीय जीवन दर्शन का आदर्श सदा बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय रहा है। तदनुसार मानव जीवन की प्रत्येक क्रिया की सफलता का मूल्यांकन इस उच्चतम व्यावहारिक मापदंड से किया जाता था कि वह केवल कर्ता का ही नहीं, अपितु सभी का कितना कल्याण साधित करती है। वर्तमान काल में हम नैतिकता के जिस व्यावहारिक मापदंड की चर्चा कर रहे हैं, उसका उत्स सुदूर अतीत में है। उस समय यह दृष्टिकोण अधिक व्यापक था और सभी प्राणी उसके अंतर्गत आते थे। पुरातन हिंदू इस मापदंड को ऐसी अति तक ले गए थे कि उन्होंने उसका उपयोग भोजन पकाने में भी किया। यदि भोजन केवल एक व्यक्ति या परिवार के लिए पकाया गया तो उसे अपवित्र माना जाता था। अन्न का एक अंश उन पांच महान लोकों में वितरित करने के लिए कभी-कभी प्रतीकात्मक रूप में अलग रखा जाता था, जिनसे हमें हमारे जीवन यापन में सहायता मिलती है।
हमारे ये महान उपकारक हैं उन अदृश्य देवताओं का लोक जिनका मानव के कल्याण में कुछ योगदान माना जाता है। तत्वद्रष्टा आर्षियों का लोक जिनसे हमें समस्त पुरातन ज्ञान और विज्ञान धरोहर के रूप में प्राप्त हुआ है। पितरों का लोक जिनके नाम गोत्र हम धारण करते हैं तथा जिनका सम्मान, मर्यादा और बड़प्पन हमें प्राप्त हुआ है। मानवों का लोक एवं पशु, वनस्पति और खनिजों का लोक। यदि तुम इस पृथ्वी पर एकमात्र मानव होते तो कैसा जीवन यापन करते? तुम एक गुहावासी अथवा असभ्य वनवासी के समान होते। तात्पर्य यह कि हम पर समग्र विश्व का बहुत बड़ा आरण है और हमें प्रतिदिन अपनी कृतज्ञता के प्रतीक रूप में सभी के प्रति श्रद्धांजलि और सम्मान प्रदान करना चाहिए। अतः किसी कार्य को करते समय हमें यह सोचना चाहिए कि इससे सभी का कितना कल्याण होगा। यदि कोई पुण्य कर्म, कोई धार्मिक अनुष्ठान अथवा आध्यात्मिक साधना केवल कर्ता का ही कल्याण करे तो उसे स्वार्थ पर समझना चाहिए और इसीलिए वह आध्यात्मिक नहीं कहला सकती। दूसरी ओर, जिस कार्य से बहुतों का कल्याण साधित हो, चाहे वह स्वरूपतः कैसा भी हो, उसे सदा आध्यात्मिक मानना चाहिए। इस सार्वभौमिक उपयोगिता के मापदंड की दृष्टि से ही अपने धार्मिक कृत्यों को भी इस भाव से करना चाहिए कि सभी प्राणियों को उसके फल प्राप्त हों। भारत में सभी धार्मिक अनुष्ठान अथवा पूजोत्सव के बाद विश्व की सभी दिशाओं में उसके कर्म फलों को प्रसारित करने की भावना से एक विशेष क्रिया की जाती है, जिससे सभी प्राणी उस शुभ कर्म से लाभान्वित हो सकें। चिर प्रचलित ध्यान की प्रक्रिया के विभिन्न सोपानों का अभ्यास करने के बाद भी अंत में साधना के फलों का समर्पण होना चाहिए। योगी ध्यान साधना से कोई व्यक्तिगत लाभ नहीं उठाना चाहता। यदि कोई लाभ हो तो उससे सभी की सुख समृद्धि में वृद्धि हो। साकार ईश्वर के उपासक अथवा साकार का ध्यान करने वाले साधक अपने ध्यान का फल यह कहते हुए भगवान को समर्पित करते हैं, हे सर्वभूतात्मा, भूत, वर्तमान और भविष्य के समस्त प्राणियों के आधार, अपने ध्यान के फलों को आपको समर्पित करने से मैं उन्हें सभी के प्रति समर्पित करता हूं। विश्व के सभी प्राणियों को शांति, पवित्रता, दयालुता और समृद्धि प्रदान करने की कृपा करें। ज्ञान प्रधान, साकार की चिंता न करने वाले, लेकिन स्वयं को शुभ विचारों का स्रोत मानने वाले साधक ऐसा ध्यान करते हैं कि उनकी आत्मा से उदात्त विचारों का सतत प्रवाह समग्र दृश्य और अदृश्य विश्व पर चारों ओर प्रसारित होकर समस्त प्राणियों के हृदय तक पहुंच रहा है। मानसिक रुचि चाहे कैसी भी हो, सभी परिस्थितियों में हमें साधना की सारी फलाकांक्षा को त्याग देना चाहिए। यदि कोई फल हो तो सभी उसमें भागीदार हों। दूसरों के लिए कार्य करने में हम अपनी अंतर्निहित आध्यात्मिक पूर्णता को अधिक सक्षम रूप से अभिव्यक्त करते हैं। आध्यात्मिक महानता देने में है। मांगना, चाहे किसी भी वस्तु के लिए हो, हीन बनाता है। आध्यात्मिक पूर्णता का हमारा सागर मांगने के विचार मात्र से ही संकुचित हो, बिंदु मात्र रह जाता है।
मान लो किसी स्वाभिमानी व्यक्ति को दरिद्रता के कारण खाने पीने के लाले पड़ गए हों, फिर भी मुझे संदेह है कि वह भोजन के लिए किसी धनी व्यक्ति के सामने हाथ पसारेगा। लेकिन किसी दूसरे व्यक्ति को भूख से मरणासन्न देखकर वह स्वयं को अपमानित अनुभव किए बिना अवश्य उस व्यक्ति के लिए अन्न की भीख मांग सकता है। वस्तुतः देने की अनुभूति उसके व्यक्तित्व में महान आध्यात्मिक शक्ति और बल का संचार करेगी। मात्र अपने प्रेम और सहानुभूति की शक्ति से वह दूसरों को आवश्यक द्रव्यों की सहायता के लिए आगे आने को प्रेरित करेगा। इन तथ्यों पर विचार करने पर हमें सहज ही यह विश्वास हो जाएगा कि अपने स्वार्थ के लिए किया गया प्रत्येक कार्य हमारी आध्यात्मिक शक्ति को कम करता है। उससे हम अत्यंत सूक्ष्म रूप में हीन तथा लज्जित अनुभव करते हैं। लेकिन दूसरे के लिए किया गया प्रत्येक कार्य हम में विश्व बंधुत्व का भाव तथा आध्यात्मिक शक्ति उद्दीपित करता है। अतः यदि हमारा ध्यान तथा साधना अपने कल्याण के लिए ही की गई हो तो अंततोगत्वा हमारा अधिक लाभ नहीं होता। यदि वे दूसरों की सेवा के उद्देश्य से की जाए तो हमारी आध्यात्मिकता की एक बूंद कई गुनी होकर सागर सम हो जाती है। ध्यान के संदर्भ में परोपकारी दृष्टिकोण रखना परमावश्यक है। फलाकांक्षा बिल्कुल न रखो। यह न सोचो कि तुमने कुछ महीनों या वर्षों में कितनी प्रगति की है, तुम्हें क्या उपलब्धि हुई है और क्या होना शेष है। यदि हम मन के एक भाग को ध्यान के लाभ हानि का हिसाब करने में लगाए रखें तो वह केवल एक व्यापार होगा, साधना और आध्यात्मिक विकास का उपाय नहीं। एक साधक को परिणामों की बात सर्वथा भूल जाना चाहिए। मेरा यह अटूट विश्वास है कि सर्वोत्कृष्ट और सर्वाधिक सेवा मानसिक स्तर पर ही की जा सकती है। एक सर्वविदित कहावत है, विचार ही वस्तुएं हैं। मेरी मान्यता के अनुसार विचार वस्तुओं मात्र से अधिक शक्तिशाली, स्थायी और यथार्थतः सारवान होते हैं। यदि तुम किसी को एक सिक्का या मोटर कार दो तो सिक्का कुछ ही दिनों में खो जाएगा या व्यय हो जाएगा अथवा मोटर कार जर्जर हो जाएगी। लेकिन यदि तुम अपने सच्चे शुभ विचारों का दान करो तो वह अन्य बातों की अपेक्षा अधिक लाभकारी होगा। हम अपने स्थूल भौतिकवादी अधैर्य के कारण विचारों का महत्व नहीं समझ पाते। उच्चतर आध्यात्मिक विकास होने पर हमें यह बात समझ में आती है कि हम स्थूल वस्तुएं प्रदान करने के बदले आध्यात्मिक विचार तरंगों का निर्माण कर संसार का अधिक भला करते हैं। कई बार हमारी भेंट जरूरतमंद लोगों से होती है। चाहे हम कितने ही अमीर क्यों ना हों, उन सभी लोगों की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करना हमारे लिए संभव नहीं है। इसलिए आध्यात्म प्रवण व्यक्ति का मन कुछ उद्विग्न हो उठता है, जिससे उसकी प्रगति बाधित होती है। दूसरों के कष्टों से उत्पन्न विक्षेप के उपाय स्वरूप यह विशेष मानसिक प्रक्रिया करनी चाहिए। प्रत्येक ध्यान के समय सभी प्राणियों के प्रति प्रेम और सद्भाव की एक अत्यंत प्रबल विचार तरंग प्रवाहित करो।
सर्वप्रथम तुम देखोगे कि दूसरों के कष्ट से होने वाली तुम्हारी चिंता तो कम से कम दूर हो गई है। तुम्हारा मन अधिक शांत और स्थिर हो जाएगा। द्वितीयतः वस्तुनिष्ठ दृष्टि से देखने पर यह सिद्ध किया जा सकता है कि शुभ विचारों के रूप में प्रेषित सहायता सचमुच जरूरतमंद लोगों तक पहुंचती है। कई लोग आपत्ति करेंगे कि एक भूखे व्यक्ति के प्रति सद्भावना प्रेषित करने से तुम अपनी समस्या भले ही सुलझा सकते हो, तुम्हें शांति मिल सकती है, किंतु इससे क्या भूखे व्यक्ति को रोटी का टुकड़ा मिलता है जिसकी उसे अत्यधिक आवश्यकता है। मैं अपनी पूरी शक्ति के साथ दृढ़तापूर्वक कह सकता हूं कि अत्यावश्यक भौतिक सहायता की प्राप्ति के लिए भी विचार तरंगें मात्र भौतिक सहायता से ज्यादा प्रभावशाली हैं। मेरी यह एक दृढ़तम मान्यता है कि एक भूखा व्यक्ति भी भूख से इतना पीड़ित नहीं होता जितना एक ऐसी आध्यात्मिक मनःस्थिति के अभाव से जो उसे सभी कष्टों के ऊपर उठा सके। एक आध्यात्मिक सहायक की आंतरिक शुभकामना से ऐसी मनःस्थिति के विकास में निश्चय ही सहायता मिलती है। इसके अतिरिक्त यह भी पाया गया है कि आध्यात्मिक व्यक्ति के शक्तिशाली विचारों का प्रभाव संपन्न व्यक्तियों पर पड़ता है और वे लोगों की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्रेरित होते हैं। योगियों तथा आध्यात्मिक क्षेत्र में पहुंचे हुए अन्य लोगों की शुभकामना निर्धन और आर्तजनों की सहायता में सक्षम लोग अव्यक्त रूप से ग्रहण करते हैं। अवश्य यह अभ्यास व्यक्तिगत रूप से तो लाभकारी है ही, तथा एक दृष्टि से व्यक्तिगत लाभ सबसे महत्वपूर्ण है भी। मैं नहीं जानता कि विश्व के भावी इतिहास में कभी ऐसा समय आएगा जब बाह्य दृष्टि से सभी अपूर्णताएं, दुख और कष्ट दूर हो जाएंगे। संभवतः ये सभी सृष्टि के अंत तक बने रहेंगे, लेकिन कोई भी व्यक्ति उच्चतर आध्यात्मिक ज्ञान की सहायता से दुख बोध के परे जा सकता है। दुख का उपचार सदा व्यक्तिगत ही होगा। यदि हम व्यक्तिगत स्तर पर दुख बोध से ऊपर उठ सकें तथा दूसरों को भी ऐसा करने में सहायता दे सकें, तो हम संसार की गूढ़तम समस्या का समाधान कर लेंगे। मुझे महान अमेरिकन अब्राहम लिंकन के जीवन की एक अत्यंत सुंदर घटना स्मरण हो आई है। कहानी यह है कि एक दिन वे कुछ सेनानायकों के साथ घोड़े पर सवार हो कहीं जा रहे थे। उन्होंने सामने सड़क पर एक छोटे से कीड़े को अपनी पीठ के बल पड़े पुनः पैरों के बल सीधे होने के लिए जी जान से कोशिश करते देखा। घोड़ों की टाप सुनकर नन्हा सा कीड़ा बेचैनी से लगभग पागल ही हो गया। लिंकन ने यह देखा और वे तत्काल रुक गए। वे घोड़े से उतरे, नन्हे कीड़े को हाथों में लिया और उसे पैरों के बल सीधा खड़ा कर सड़क के दूर एक सुरक्षित स्थान पर रख पुनः अपने घोड़े पर चढ़ गए। एक सेनानायक ने पूछा, ऐसा करने का क्या अर्थ है? लिंकन ने मुस्कुराते हुए कहा, अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। किसी भी प्रकार की सेवा का यही वास्तविक लाभ व्यक्ति को प्राप्त होता है। उसे स्वयं बहुत अच्छा लगता है। बिना प्रत्याशा के हम जो कुछ देते हैं वह हजार गुना होकर हमारे पास वापस आता है।
मेरे कहने का तात्पर्य यह नहीं है कि हमें संसार के प्रति शुभेच्छा का प्रसारण हजार गुना अधिक पाने की आशा से करना चाहिए, क्योंकि वह भी केवल मांगना ही होगा। जब व्यक्ति कोई अच्छा कार्य बिना किसी फलाकांक्षा के केवल इसलिए करता है कि वह ऐसा किए बिना रह ही नहीं सकता, तो इसका उसके सुख और आध्यात्मिक प्रगति के लिए बहुत अच्छा परिणाम होता है। मनोवैज्ञानिक दृष्टि से फलाकांक्षा व्यक्ति को अधीर और चिड़चिड़ा बना देती है। हमें साधना को ही उसका फल समझना चाहिए। उसे लक्ष्य प्राप्ति का उपाय समझने के बदले अपने आप में लक्ष्य ही समझो। अवश्य जो फल की प्राप्ति के लिए साधना करते हैं वे उन्हें अवश्य पाते हैं, लेकिन कुछ सिद्धियों अथवा अतीन्द्रिय घटनाओं में रुचि उपजते ही उनकी चारित्रिक गरिमा पूरी तरह नष्ट हो जाती है। अंततः उनकी अवस्था अत्यंत हीन और शोचनीय हो जाती है। योगाभ्यासी को योग की साधना से सांसारिक क्षेत्र में शक्ति अथवा निपुणता प्राप्त करने का विचार अपने मन से पूरी तरह निकाल देना चाहिए। साधना के दौरान अतीन्द्रिय दर्शनादि अथवा सिद्धियां उसके समक्ष उपस्थित हो सकती हैं, लेकिन वहीं रुक जाने से आगे की प्रगति पूरी तरह अवरुद्ध हो जाती है। इन दर्शनों अथवा सिद्धियों को आध्यात्मिक प्रगति के राजमार्ग पर प्रगति संकेतक समझना चाहिए। रास्ते पर तेजी से बढ़ रहा यात्री मील संकेतक पत्थरों को देखकर जान जाता है कि वह लक्ष्य की ओर अच्छी तरह बढ़ रहा है। लेकिन यदि मील संकेतक प्रत्येक पत्थर पर वह रुके, समय गंवाए और अपनी उपलब्धि पर आनंद से उछले कूदे, तो उसके लिए आगे बढ़ना असंभव है। अतः रास्ते में मत रुको, दिखावे की चेष्टा मत करो, गर्वित मत हो और अपनी असामान्य अनुभूतियों की चर्चा मत करो। मैं तुम्हें स्मरण करा दूं, अपनी साधना किसी भी प्रकार की और किसी भी ओर से प्रत्याशा बिना करो। यह भी न सोचो कि उससे तुम्हें क्या लाभ हो रहा है। उसे बहुजन हिताय बहुजन सुखाय करते जाओ, अच्छा लगने के लिए करते जाओ, तब उसे न करना तुम्हें अखरेगा। साधना को श्वास प्रश्वास की तरह जीवन का अभिन्न अंग बना लो। ध्यान की पंचम विधि। ध्यान की विभिन्न सीढ़ियों का अभ्यास करने के बाद अपने ध्यानाभ्यास का अंत सदा निम्न प्रकार के ध्यान से करो। भ्रू मध्य में मन को एकाग्र करो। द्विदल श्वेत कमल की कल्पना करो। आकाश तत्व के साथ एकत्व स्थापित करो। सोचो कि उस पद्म के वृत्त से ज्योति किरणें निर्धारित हो रही हैं। ये उज्ज्वल ज्योति किरणें संसार में सभी ओर प्रसारित हो रही हैं तथा प्रत्येक प्राणी को तुम्हारे आध्यात्मिक विचारों तथा तुम्हारे प्रेम, सद्भाव और सौहार्द्र से उत्प्राणित कर रही हैं। यह संकल्प करो, मैं विश्व से साथ एक रूप हूं। मेरे आध्यात्मिक विचारों के स्पंदन से विराट चेतना जागृत हो रही है। मेरे आध्यात्मिक विचार अत्यंत शक्तिशाली, प्रभावशाली और अचूक हैं। मैं सभी प्राणियों का सर्वांगीण कल्याण और उत्थान चाहता हूं। सभी सुखी हों। शांति, ज्ञान, सत्य और प्रेम विश्व के प्रत्येक कण में अभिव्यक्त हो। पृथ्वी पर सत्य का साम्राज्य स्थापित हो। शांति, शांति, शांति।
समाप्ति ध्यान। अंतः और बहिर्प्रकृति शांति, प्रेम और मैत्री के व्यापक स्पंदनों से पूर्ण हो। वायु हमसे परस्पर विश्वास और मैत्री का संदेश ग्रहण कर संसार के सभी प्राणियों के प्रति प्रवाहित हो। नदियां विश्व बंधुत्व और सहिष्णुता का मधुरतम संगीत गाती हुई सर्वत्र प्रवाहमान हो। आकाश में स्थित सूर्य सेवा और स्वीकृति के प्रकाश से हमें स्नान कराए। प्रातःकाल और संध्या, पृथ्वी और आकाश, पर्वत, वन, पशु पक्षी, सब कोई बंधुत्व की भावना से पूर्ण और प्रेरित हों। हमारा प्रत्येक श्वास प्रश्वास सभी प्राणियों के लिए विश्वजनीन दैवी सेवा का संदेश वहन करे। हम पर, संसार के सभी प्राणियों पर शांति विराज करे। ओम तत् सत।